Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे हैं सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं सुपर थर्टी क्वेश्चन, और ये सुपर थर्टी क्वेश्चन है ये जो CA FINAL के लिए। अब एक बात बताओ, super thirty question CA final के लिए सर कहाँ पे मिलेगा उसका पीडीएफ फाइल? तो उसका पीडीएफ फाइल आपको कहाँ पे मिलेगा? आप एक काम करिए, सबसे पहले आप हमारे Telegram ग्रुप पे जाएंगे और Telegram ग्रुप पे जाने के बाद CA Bhanwar Borana that is BB direct tax और बीबी सर डीटी करके उसका कोड रहेगा, उस वाले Telegram ग्रुप पे जाएंगे। तो Telegram ग्रुप पे सबसे पहले तो सर पीडीएफ फाइल कैसे ढूंढना रहता है आपको सबको पता रहेगा सबको, लेकिन एक बात बताऊं, यहाँ पे आप फाइल्स में जाएंगे तो जैसे ही आप फाइल्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा CA final DT super thirty by CA Bhanwar Borana. ये पीडीएफ फाइल है और इसमें ये वाले थर्टी क्वेश्चन है जो मैं बोल सकता हूँ CA FINAL DIRECT TAX के लिए बेस्ट थर्टी क्वेश्चन है। एक्सपेक्टेड इसमें से काफ़ी चीज़ें कवर होने वाली है, वो आपके एग्जाम में आ सकता है। तो ये आपको वहाँ से डाउनलोड करना है। अब उसके बाद में क्वेश्चन ये आता है कि सर चलो इसको डाउनलोड कर लिया, लेकिन इसका वीडियो कहाँ पे मिलेगा? तो मैं बताऊँ, बहुत सारे क्वेश्चंस मैं ऑलरेडी इस वीडियो में कवर कर चुका हूँ। आप जाएंगे, एक चैनल है CA Bhanwar Borana on the YouTube, और उसके बाद में आप यहाँ पे वीडियो है, शॉर्ट्स है, लाइव है, लाइव वाले में जाएंगे और लाइव वाले में जाने के बाद एक CA final DT super thirty India tour वाला वीडियो मिलेगा। इसमें आपके almost approx I think seventeen eighteen question है दैट वी ऑलरेडी कवर्ड, वो ऑलरेडी कवर्ड हो चुके हैं और बाकी के जो क्वेश्चन है वो अभी अपन इस वाले वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं सुपर थर्टी के जो रिमेनिंग क्वेश्चन है उसको आज अपन कवर करेंगे। तो रिमेनिंग क्वेश्चन में कौन कौन से क्वेश्चन रिमेनिंग है वो मैं आपको बताते जाऊँगा और कौन कौन से क्वेश्चन ऑलरेडी हो चुके हैं वो भी मैं यहाँ पे मार्क करते जाऊँगा। तो एक बात समझना, क्वेश्चन नंबर वन है जो पीजीबीपी टोटल इनकम का क्वेश्चन है और ये टोटल इनकम का क्वेश्चन हो चुका है ऑलरेडी फोर्टी टू एडजस्टमेंट के साथ और इसमें से काफ़ी एडजस्टमेंट आपको एग्जाम में मिलने वाले हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन ऑलरेडी हो चुका था। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर टू जो था, that question number two is related to the question number जो टू आपका है that is one one five B double A से, बा से रिलेटेड है और ये क्वेश्चन भी अपना हो चुका था। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर थ्री है, वो question number three one one five B A B से रिलेटेड है, ये क्वेश्चन भी अपना हो चुका है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फोर है, आई थिंक वो वाला क्वेश्चन पेंडिंग है। तो चलिए अपन चलते हैं सीधा क्वेश्चन नंबर फोर पे, और क्वेश्चन नंबर फोर आपका है वो कैपिटल गेन से रिलेटेड है, स्लम सेल से रिलेटेड है। अब एक बात समझना, स्लम सेल में जैसा कि अमेंडमेंट है और अमेंडमेंट इस साल नहीं है, लास्ट ईयर से अमेंडमेंट है, तो स्लम सेल वाला जो क्वेश्चन है वो अपन देखते हैं। स्लम सेल का मतलब क्या होता है? सेल ऑफ अंडरटेकिंग और अ सेगमेंट ऑफ अंडरटेकिंग और a unit for a lump sum consideration without assigning individual asset का वैल्यू आप अलग से असाइन नहीं करते हो, आप एक साथ में लमसम कंसिडरेशन से पूरा यूनिट बेचते हो। वहां पे सेक्शन फिफ्टी बी लगती है स्लम सेल में।
टैक्सेबल होता है कैपिटल गेन। अब क्वेश्चन यहाँ पे ये आता है कि सर स्लम सेल में कैसे टैक्स लगेगा। तो स्लम सेल में सबसे पहले आपको एक काम करने का कि जो यूनिट आप बेच रहे हो ना, उस पूरे यूनिट को आप वन असेट ट्रीट कर दीजिए। जो यूनिट आप बेच रहे हो उस पूरे यूनिट को आप एक ही असेट ट्रीट करिए। लेकिन सर एक बात बताइए, यहाँ पे कैपिटल गेन कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो देखो, कैपिटल गेन कैलकुलेट करने के लिए आपको क्या करने का, सबसे पहले फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन आप लेंगे और फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन में आपको लेने का जो भी एफ एम वी वन आएगा एंड एफ एम वी टू आएगा, विच एवर इज हायर लेने का। अब आप मुझे पूछेंगे कि सर ये एफ एम वी वन क्या होता है? तो एफ एम वी वन क्या होता है कि जो अंडरटेकिंग या यूनिट आप ट्रांसफर कर रहे हैं, जो यूनिट आप ट्रांसफर कर रहे हैं उसका फेयर मार्केट वैल्यू निकाल दीजिए। और एफ एम वी टू क्या होता है कि जो आपको रिटर्न में कंसिडरेशन मिल रहा है उस कंसिडरेशन का फेयर मार्केट वैल्यू निकाल दीजिए, और दोनों फेयर मार्केट वैल्यू में से जो विच एवर इज हायर वाला है वो तुम्हारा फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन आ जाएगा। अब आप मुझे ये पूछेंगे कि सर एक बात बताइए, आप बोल रहे हैं कि fair market value one and fair market value two whichever is higher लेना है। फेयर मार्केट वैल्यू वन क्या होता है कि जो अंडरटेकिंग आप ट्रांसफर कर रहे हैं उसका फेयर मार्केट वैल्यू निकालेंगे। लेकिन कैसे निकालेंगे? तो आप एक काम करिए, जो अंडरटेकिंग आप ट्रांसफर कर रहे हैं ना उसका फेयर मार्केट वैल्यू निकालने के लिए उसका जिस दिन आप ट्रांसफर कर रहे हैं उस दिन की बैलेंस शीट लीजिए, और इस बैलेंस शीट में अगर मान लो वो तुम्हारी नौ दस असेट है जो अपन ने I F O S में कवर की थी, कौन कौन सी बोलो, share, security, jewellery, drawing, painting, sculpture, archaeological collection, any other work of art and bullion. इनके लिए तो आप एक काम करिए, फेयर मार्केट वैल्यू ले लीजिए। मैं share, security, jewellery, drawing, painting, sculpture, archaeological collection, any other work of art and bullion, उसके लिए आप फेयर मार्केट वैल्यू ले लीजिए। अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी है तो इमूवेबल प्रॉपर्टी के लिए आप स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू ले लीजिए, और जितनी भी अदर असेट है वो अदर असेट के लिए आप बुक वैल्यू ले लीजिए। तो आप क्या करेंगे कि जो अंडरटेकिंग ट्रांसफर कर रहे हैं उसका फेयर मार्केट वैल्यू कैसे निकालेंगे? तो आप एक काम करिए कि जो share, security, jewellery, drawing, painting, sculpture, archaeological collection, any other work of art and bullion है उसका तो फेयर मार्केट वैल्यू ले लीजिए, आपको दे रखा होगा, और उसके साथ में जो इमूवेबल प्रॉपर्टी होती है उसका स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू ले लीजिए करके, ठीक है, और ये तुम्हारा एफ एम वी वन हो जाएगा। अब एक बात समझना, इसमें से आप क्या करेंगे, ये असेट्स को छोड़ के बाकी वाली असेट्स का क्या करेंगे सर? तो बाकी वाली असेट्स के लिए आप बुक वैल्यू ले लीजिए और लाइबिलिटी जो भी है वो आप बुक वैल्यू पे लेस कर दीजिए, ये आपको एफ एम वी वन मिल जाएगा। एफ एम वी टू क्या होता है कि अगर आपको कंसिडरेशन जो रिटर्न में मिलता है, if you transfer the undertaking, तो आपको रिटर्न में कंसिडरेशन क्या मिल रहा है वो एफ एम वी टू होगा। और एफ एम वी टू के लिए आपको क्या करने का, जो कंसिडरेशन मिल रहा है ना, अगर वो मॉनेटरी कंसिडरेशन मिल रहा है तो मनी ले लीजिए, अगर वो नॉन मॉनेटरी कंसिडरेशन मिल रहा है और उसके लिए ऑलरेडी रूल्स बना रखे हैं, ऑलरेडी रूल्स बना रखे हैं उसकी फेयर मार्केट वैल्यू निकालने के लिए, जैसे शेयर्स मिले आपको रिटर्न में करके, ठीक है, या फिर आपको कोई रिटर्न में अनलिस्टेड कंपनी के शेयर्स मिल गए वगैरह, तो शेयर्स वगैरह अगर आपको मिलते हैं, ज्वेलरी वगैरह मिलते हैं, तो उसकी वैल्यूएशन रूल्स ऑलरेडी दे रखे हैं, तो उसके हिसाब से फेयर मार्केट वैल्यू निकालिए। अगर आपको रिटर्न में कोई ऐसी असेट मिलती है जिसके लिए अभी तक कोई फेयर मार्केट वैल्यू का रूल्स नहीं बना रखा, तो उसके लिए आप एक काम करिए कि जो रजिस्टर्ड वैल्यू रहता है उसके हिसाब से फेयर मार्केट वैल्यू निकाल दीजिए, और जो इमूवेबल प्रॉपर्टी रहती है वो इमूवेबल प्रॉपर्टी के लिए आपको क्या करना है, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू लेना है, तो वो तुम्हारी एफ एम वी टू हो जाएगी।
अब एफ एम वी टू और एफ एम वी वन में से जो विच एवर इज हायर रहेगा ना, वो आपका फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बन जाएगा। तो देखिए एक क्वेश्चन दे रखा है क्वेश्चन नंबर 4, और क्वेश्चन नंबर 4 पे चलेंगे सब लोग। Hari Private Limited had sold all its asset and liability in a slump sale on 31st March 2023 to the JJ Private Limited for a lump sum consideration. आपने lump sum consideration से बेच दिया, लेकिन आपको इसके बदले में मिला क्या? So Hari Private Limited receive the following consideration. एक तो मनी मिला है आपको 400 लैक्स का, एक आपको हाउस प्रॉपर्टी मिला है 150 लैक्स का जिसका स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू दे रखा है, एंड बिटकॉइन आपको मिला है 30 लाख का जिसकी value based on the valuer report, and shares of BB limited आपको 70 लाख का मिला है। तो ये आपको कंसिडरेशन में इन रिटर्न मिला है। तो इसका मतलब ये बोल दूं कि इसकी अगर आप टोटल करोगे तो ये तुम्हारा फेयर मार्केट वैल्यू 2 आ जाएगा, क्योंकि ये आपको कंसिडरेशन इन रिटर्न आपको मिला है। तो इसकी टोटल कितनी होगी? तो देखिए सबसे पहले आप 400 लीजिए और 150 करिए तो ये आपका 550 हो गया। 550 में 30 को ऐड कर दीजिए करके और 70 को ऐड कर दीजिए तो आई थिंक यहाँ पे 650 हो जाता है। तो एफ एम वी टू कितना हुआ आपका 650 हो गया। अब आप एक काम करिए एफ एम वी वन निकालिए। तो एफ एम वी वन निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि जो भी आपकी बैलेंस शीट दे रखी है उस बैलेंस शीट में से आप एक काम करिए, सबसे पहले वो 9 असेट को ढूंढिए। वो 9 असेट कौन कौन सी? Share, security, jewellery, drawing, painting, sculpture, archaeological collection, any other work of art and bullion. इसका तो ले लीजिए fair market value. Immovable property का आप जो है वो ले लीजिए आप स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू, और बाकी जितनी भी असेट है उसको आप बुक वैल्यू पे ले लीजिए। तो चलिए अपन एफ एम वी वन निकालते हैं। तो सबसे पहले plant and machinery at W D V, तो प्लांट एंड मशीनरी का डब्ल्यू डी वी दे रखा है 250, तो अपन क्या करेंगे 250 कंसिडर करेंगे। प्लांट एंड मशीनरी है वो share, security, jewellery, drawing, painting, sculpture में नहीं आता, तो उसका बुक वैल्यू ले लीजिए। अब एक बात बताओ, लैंड दे रखा है जिसका रीवैल्यूड फिगर 1200 है, लेकिन आप अगर एडिशनल इंफॉर्मेशन में जाते हैं तो यहाँ पे दे रखा है cost of land in the March 2005 इसका 100 लैक्स था और इसका स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 400 लाख है। जिस दिन ट्रांसफर किया उस दिन का स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 400 लाख है। तो मुझे एक बात बताइए, एफ एम वी लेने के लिए आप जो है वो 1200 नहीं लेंगे, यहाँ पे 400 लेंगे। तो यहाँ पे जो एस डी वी रहेगा ना, वो एस डी वी आपका जो है वो एफ एम वी में कैलकुलेट होगा, तो आपको यहाँ पे 400 लेना है। उसके साथ में जो अनलिस्टेड शेयर्स है, तो share, security, jewellery, drawing, painting, sculpture, archaeological collection, any other work of art and bullion में आता है, तो इसका 120 है वो फेयर मार्केट वैल्यू ले लीजिए। उसके बाद में करंट असेट जो दे रखी है, सन्ड्री डेटर्स वगैरह, इनका बुक वैल्यू लीजिए, कैश एंड बैंक का बुक वैल्यू ले लीजिए, लोन एंड एडवांसेस का बुक वैल्यू लीजिए, क्लोजिंग स्टॉक है उसका बुक वैल्यू ले लीजिए। उसके बाद में अगर आप लाइबिलिटी साइड में जाएंगे, अनसिक्योर्ड लोन का बुक वैल्यू लीजिए, बैंक बोरोइंग का बुक वैल्यू लीजिए, एंड सन्ड्री क्रेडिटर है उसका भी आप क्या लेंगे, बुक वैल्यू ले लेंगे करके, ठीक है। तो आप क्या करेंगे यहाँ पे बेटा, ये जो 250 है, 400 है, 300 है, 2 है, 150 है, 250 माइनस कर दीजिए 80, 525। ये अगर आप माइनस कर देंगे तो आपके पास में जो बचेगा that is called your F M V वन करके। और ये एफ एम वी वन देखिए यहाँ पे मैंने निकाला है, तो आप क्या कर रहे हैं, पहले 250 ले रहे हैं, उसके बाद डेटर्स का आपने 300, 2, 150, 250 ये सब की बुक वैल्यू ले ली, उसके बाद शेयर्स की एफ एम वी ले ली, लैंड की आपने एच डी वी ले ली, अनसिक्योर्ड लोन वगैरह ये आपने लेस कर दिया, तो आपके पास 867 है वो एफ एम वी बना गया। मैंने क्या बोला, एफ एम वी टू आपका आया वो 650 है और एफ एम वी वन जो आया that is call your 867, तो 867 है वो आपका फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बन जाएगा। अब एक बात बताइए, ये तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बन गया, लेकिन माइनस करेंगे अपन ट्रांसफर एक्सपेंसेस अगर कुछ दे रखा है तो वो लेस कर दीजिए, ट्रांसफर एक्सपेंसेस नहीं दे रखा तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन लेस करिए। बट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में क्या आएगा, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में आपको नेटवर्थ निकालना पड़ेगा। अब देखो नेटवर्थ कैसे निकालते हैं ना, बड़ा सिंपल सा रूल है। आप एक काम करिए, जिस दिन आप असेट ट्रांसफर कर रहे हैं, जिस दिन आप स्लम सेल कर रहे हैं, उस दिन क्या होगा कि जो भी आपकी डेप्रिशिएबल असेट है ना उसका तो लेंगे W D V as per the income tax law, और अदर असेट की ले लीजिए आप बुक वैल्यू। मैंने क्या बोला, डेप्रिशिएबल असेट जो है उसके लिए ले लीजिए W D V as per income tax law, other asset के लिए लीजिए बुक वैल्यू माइनस लाइबिलिटीज को आप लेस कर दीजिए बुक वैल्यू पे। और एक और चीज समझना, यहाँ पे अगर कोई रीवैल्यूएशन करा रखा है तो रीवैल्यूएशन को आपको इग्नोर करना पड़ेगा। If there is any revaluation तो रीवैल्यूएशन को आपको क्या करना पड़ेगा, इग्नोर करना पड़ेगा, रीवैल्यूएशन को आपको कंसिडर नहीं करना। तो चलिए अपन एक काम करते हैं, एक एक एसेट के बारे में देखते हैं कि उसकी डब्ल्यू डी वी या बुक वैल्यू या कौन सी वैल्यू लेनी है। तो चलिए अगर मैं प्लांट एंड मशीनरी की बात करूं, यहाँ डब्ल्यू डी वी दे रखा है, बट बेटा ये डब्ल्यू डी वी तो आपके बुक्स ऑफ अकाउंट्स के हिसाब से है। अब आपको देखना पड़ेगा इनकम टैक्स के हिसाब से डब्ल्यू डी वी कितना है। तो यहाँ पे नोट नंबर 2 में दे रखा है W D V of plant and machinery was rupees two hundred lakh as per section 43(6। ये तुम्हारा डब्ल्यू डी वी है as per the income tax law. तो आप एक काम करिए, नेटवर्थ कैलकुलेशन में यहाँ पे 250 की जगह आपका 200 ले लीजिए। अब लैंड है वो 1200 पे दे रखा है, बट ये तो रीवैल्यूड कर रखा है, उसकी ओरिजिनल कॉस्ट कितनी थी, 100 थी। नो नेटवर्थ कैलकुलेशन में बेटा ये 100 आ जाएगा। बाकी जो अनलिस्टेड शेयर है उसकी बुक वैल्यू लेंगे आप 80 करके, सन्ड्री डेटर्स है उसका बुक वैल्यू लेंगे, इसका भी बुक वैल्यू लेंगे, इसका भी बुक वैल्यू लेंगे, ये सब बुक वैल्यू पे लेंगे, और लाइबिलिटीज है वो आप बुक वैल्यू पे लेस कर दीजिए, तो जो भी आपके पास बचेगा that will be your net worth. और यहाँ पे जो नेटवर्थ है वो आप लेस कर देंगे तो आपके पास में कैपिटल गेन का अमाउंट है वो आपके पास में आ जाएगा, that will be your capital gain amount. और यहाँ पे दे रखा है कि ये यूनिट स्टार्ट कब की थी, 4-5 में की थी। यहाँ पे कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स है वो 4-5 का दे रखा है 113। यहाँ पे यूनिट मान लो 4-5 में स्टार्ट की थी, तो यहाँ पे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होगा, और जब लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होगा तो यहाँ पे ये आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन आ गया। और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन कितना है, 390 लैक्स है। 390 लैक्स का मतलब 3 करोड़ एंड 90 लैक्स है। और ये जो क्वेश्चन है ये आपके कंपनी का है, तो कंपनी के केस में अगर 1 करोड़ से ज़्यादा का इनकम होता है तो उसमें सरचार्ज भी लगता है। डोमेस्टिक कंपनी के केस में 1 करोड़ से ऊपर इनकम है, अप टू 10 करोड़ है, तो आप 7% की रेट से सरचार्ज ऐड कर दीजिए, हेल्थ एंड एजुकेशन सेस ऐड कर दीजिए, तो आपका नेट टैक्स पेबल है वो इतना आ जाएगा। It is called your tax liability. This is the question number 4।
उसके बाद में अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5 पे। क्वेश्चन नंबर 5 है ना, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। I don't know, I like like this question. मेरे को पर्सनली ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया लगता है क्योंकि इसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट है वो एक साथ में कवर होते हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 5 पे चलते हैं। इस क्वेश्चन में बहुत सारे कॉन्सेप्ट कवर हो रहे हैं क्योंकि ए एम टी आ रहा है, उसके बाद सेक्शन 115 BAC का कॉन्सेप्ट आ रहा है, S E Z ten double A आ रहा है, बहुत सारे कॉन्सेप्ट एक साथ में इस क्वेश्चन में आ रहे हैं। तो चलिए पहले मैं क्वेश्चन को रीड करूंगा और उसके बाद मैं लास्ट लाइन को रीड करूंगा और उसके बाद हम एक एक चीज़ है वो देखेंगे इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखिए, मिस्टर धीरज है, age is 48 years, a resident Indian, has furnished the following particular for the year ended 31 March 2023। तो ये क्वेश्चन एक इंडिविजुअल का है, 48 इयर्स का एज है एंड उसने आपको इस साल से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन दे रखी है। आपसे पूछा क्या है पहले वो देख लेते हैं। तो आपने आपसे इन्होंने पूछा है कि you are requested to compute his total income and tax liability of Mr. Dheeraj for the assessment year 23-24 in the manner so that he can make the maximum tax saving. अब यहाँ पे एक बात समझना, जब भी आपको कुछ भी नहीं दे रखा, आपसे सिर्फ ये बोला है टोटल इनकम निकालना है, टैक्स लाइबिलिटी निकालना है, एंड सपोज उन्होंने ये नहीं बोला कि इग्नोर 115 BAC। अगर इग्नोर 115 BAC नहीं दे रखा है तो आपको 115 BAC को फॉलो करना है और 115 BAC को फॉलो करते हुए पहले आपको, पहले तो आप नॉर्मल प्रोविजन के हिसाब से टैक्स निकालिए, टोटल इनकम निकालिए, और फिर आप 115 BAC के हिसाब से टोटल इनकम निकालिए और टैक्स निकालिए, और फिर देखिए दोनों में से जो मोर बेनिफिशियल रहेगा वो असेसी के लिए फॉलो करना है। तो चलिए हम एक काम करते हैं, पहले नॉर्मल तरीके से उसका टोटल इनकम कैलकुलेट करते हैं, टैक्स लाइबिलिटी कैलकुलेट करते हैं और उसके बाद में हम 115 BAC पे जाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम एक एक हेड की इनकम देखते हैं क्या दे रखा है। चलिए सबसे पहला point, point number 1, he occupy the ground floor of a residential building and has let out the first floor of the residential use at an annual rent of the three lakh thirty-four thousand. He has paid the municipal taxes of 30,000 for the current financial year and both this floor are of the equal size. अब एक बात समझना, इसके पास में एक हाउस प्रॉपर्टी है। जैसे suppose for an example this is the house property. अब इसने क्या किया हुआ है कि बेटा इसका एक ग्राउंड फ्लोर है और एक फर्स्ट फ्लोर है। अब ये ग्राउंड फ्लोर है और ये तुम्हारा फर्स्ट फ्लोर है। उसने ग्राउंड फ्लोर को तो खुद के लिए यूज़ कर रहा है, मीन्स वो तो एसओपी हो गया, और फर्स्ट फ्लोर है वो उसका एलओपी हो गया। अब एक बात समझना, जब भी कोई भी प्रॉपर्टी है वो पार्टली लेट आउट है और पार्टली सेल्फ ऑक्यूपाइड है, तो जो भी आपको municipal value, fair rent, standard rent, municipal taxes या इंटरेस्ट ऑन लोन दे रखा है ना, वो आपको दो पार्ट में डिवाइड करना पड़ता है। मीन्स जो एसओपी वाला पोर्शन है उसके लिए एसओपी और जो एलओपी वाला पोर्शन है उसके लिए एलओपी। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि देखो एसओपी जो है वो ग्राउंड फ्लोर है, वो एसओपी है, सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है, एंड फर्स्ट फ्लोर है वो तुम्हारा एलओपी है। तो यहाँ पे देखो एसओपी के केस में तो हर चीज नील आती है। एसओपी के केस में जो सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है ना, उसके केस में सिर्फ एक ही चीज लेस होती है, that is the interest on loan. But LOP के केस में सब चीजें आती है और एलओपी के केस में इंटरेस्ट का कोई लिमिट भी नहीं होता, लेकिन सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी के केस में you know that interest का एक लिमिट होता है। तो चलिए अपन एक काम करते हैं, पहले तो मैंने आपको ये समझाया कि जो फर्स्ट फ्लोर है वो लेट आउट प्रॉपर्टी है और जो आपका ग्राउंड फ्लोर है वो आपका सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है, आप सेल्फ यूज के लिए यूज कर रहे हैं।
सेकेंड एडजस्टमेंट में क्या दे रखा है सेकेंड पॉइंट में, as per the interest certificate ICICI bank he has paid the one lakh eighty thousand as interest and 95,000 towards the principal repayment of the housing loan borrowed for the above residential building in the year 2015. उसने लोन लिया था बैंक से 2015 में to purchase this particular house property, तो उसका इंटरेस्ट है वो 1,80,000 है और उसका प्रिंसिपल है वो 95,000 है। अब एक चीज़ समझना यहाँ पे कि सबसे पहली चीज़ तो ये कि आप इसका इंटरेस्ट है वो दो पार्ट में डिवाइड होगा, क्योंकि एक तो एसओपी में और एक तुम्हारा एलओपी में। अब आप हाउस प्रॉपर्टी का इनकम कैसे निकालोगे, तो हाउस प्रॉपर्टी का इनकम निकालने के लिए अगर मैं सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी की बात करूं तो सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी में कुछ भी चीज़ें लेस नहीं होती, सिर्फ एक चीज़ आती है, that is interest on loan. और इंटरेस्ट ऑन लोन कितना हो जाएगा, तो सेल्फ ऑक्यूपाइड का इंटरेस्ट ऑन लोन है वो आपका 90,000 हो जाएगा, तो 90,000 आप नेगेटिव में ले लेंगे तो एसओपी की इनकम है वो आपकी 90,000 नेगेटिव हो जाएगी। तो देखिए अगर मैं बात करूं यहाँ पे सेल्फ ऑक्यूपाइड पोर्शन जो ग्राउंड फ्लोर है उसका इनकम कितना आएगा, तो एनुअल वैल्यू उसका निल लेना है, सिर्फ इंटरेस्ट ऑन हाउसिंग लोन है वो 90,000 अलाउ होगा, तो यहाँ पे बेटा 90,000 का नेगेटिव इनकम आ जाएगा सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी का। But when it's comes to the let out property, तो let out property के लिए बेटा इन्होंने यहाँ पे एनुअल रेंट दे रखा है, that is the 3,34,000। तो 3,34,000 है वो आपका रेंट हो जाएगा, एक्चुअल रेंट। इसी को अपन ग्रॉस एनुअल वैल्यू बना देंगे और उसमें से म्यूनिसिपल टैक्सेस पे किया है वो लेस होगा। अब एक बात बताऊं, म्यूनिसिपल टैक्सेस उसने 30,000 पे किया है पूरे घर का, तो मैं बताऊं let out portion का ओनली 15,000 होगा। तो आप एक काम करिए, सबसे पहले 3,34,000 ले लीजिए, उसमें से म्यूनिसिपल टैक्सेस 15,000 आप लेस कर दीजिए, ये आपका नेट एनुअल वैल्यू आ गया। अब एक बात बताओ, ये जो नेट एनुअल वैल्यू होता है ना, इसमें से दो चीज़ें लेस होती है, एक तो इंटरेस्ट ऑन लोन, और इंटरेस्ट ऑन लोन आपका 90,000 है, और बेटा दूसरा 30% ऑफ द स्टैंडर्ड डिडक्शन, ये दोनों चीज़ें हैं वो आपकी लेस हो जाएगी। तो यहाँ पे आपके पास में बचेगा 1,33,300 है, ये आपका let out portion है, उसका इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी है। अब एक बात बताओ, जो तुम्हारा सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी का जो लॉस है वो आपके let out property की इनकम से सेटअप हो जाएगा, और सेटअप होने के बाद नेट हाउस प्रॉपर्टी का इनकम आपका 43,300 है वो आ जाएगा। So 43,300 is your income from house property. चलिए उसके बाद में एक और चीज़ समझना, जो ये 95,000 है ना हाउस प्रॉपर्टी का लोन का प्रिंसिपल पेमेंट, तो प्रिंसिपल पेमेंट का आपको याद रहेगा, तो इसका डिडक्शन आपको 80C में मिलता है। तो 95,000 का डिडक्शन है वो आप 80C में ले सकते हैं। तो अगर आप क्वेश्चन में जाके देखेंगे तो देखिए ये repayment of the principal amount of the housing loan है, यहाँ पे 95,000 का मैंने 80C में डिडक्शन लिया है। तो जब भी कोई रेसिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी अगर आप लेते हैं और उसके लिए लोन लेते हैं तो उसका जो प्रिंसिपल रीपेमेंट है, प्रिंसिपल रीपेमेंट का डिडक्शन है वो आपको 80C में मिल जाएगा करके। चलिए उसके बाद में आगे चलते हैं पॉइंट नंबर थर्ड पे, और पॉइंट नंबर थर्ड क्या बोलता है देखिए, He owns a industrial undertaking established in the SEZ and which had commenced the operation during the financial year 2021। तो 2021 में एक SEZ unit ने अपने ऑपरेशन स्टार्ट किए थे। तो मैं बताऊं 22-23 है, ये आपका कौन सा ईयर रहेगा? 2021 वाज द फर्स्ट ईयर, तो 21, 22, 22, 23 ये थर्ड ईयर है। The total turnover of the undertaking is 400 lakh, which include the 120 lakh from the export turnover. This industrial undertaking fulfill all the condition of section 10 AA of the Income Tax Act 1961 and profit from the industry is 45 lakh. तो एक बात बताओ, पहले तो ये 45 lakh है, ये आप PGBP में टैक्सेबल करो और उसके बाद में आपको डिडक्शन मिलेगा। डिडक्शन कितना मिलेगा? एक्सपोर्ट प्रॉफिट का 100%। तो पहले एक्सपोर्ट प्रॉफिट कैसे निकालोगे? तो आप एक काम करिए ना, 45 lakh multiply by 120 divide by 400 करेंगे तो ये आपका एक्सपोर्ट प्रॉफिट आ जाएगा और एक्सपोर्ट प्रॉफिट का 100% आपको डिडक्शन मिलेगा। तो सबसे पहले तो एक काम करिए, आपका देखिए पीजीबीपी का इनकम एसईजेड यूनिट का आपका 45 लाख आ गया। अब आपने डिडक्शन लेना है टेन डबल ए का। एक और चीज़ आप एग्जाम में हमेशा ध्यान रखिए कि ये टेन डबल ए का जो आप डिडक्शन लेंगे ना, वो कहाँ पे लेंगे? टेन डबल ए का डिडक्शन है वो आपको जीटीआई के बाद में लेना है। तो देखो मैंने यहाँ पे ये ग्रॉस टोटल इनकम ले लिया और ग्रॉस टोटल इनकम के बाद में फिर मैंने टेन डबल ए का यहाँ पे डिडक्शन लिया है। कैसे डिडक्शन लेंगे? तो देखिए आपका 45 lakh multiply by 120 divide by 400 और मल्टीप्लाई बाय उसका 100%, तो आपके पास में 13,50,000 आ जाएगा। This is the deduction under section ten double A, ten double A का ये डिडक्शन मिल गया। उसके बाद आगे चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। He employed the 20 new employee for that industrial undertaking during the previous year 22-23. Out of 20 employee, 12 were employed on the 1st May 2022 on the monthly emoluments of 18,000 and remaining were employed on the 1st August 2022 on the monthly emoluments of the 12,000. All this employee participate in the recognized provident fund and they are paid their emoluments directly to their bank account. अब एक बात समझना, ये एग्जाम में ये एडजस्टमेंट आएगा ही आएगा, किसी ना किसी क्वेश्चन में आपको दिखेगा दिखेगा। और यहाँ पे क्या होता है ना बेटा कि आप eighty double J double A का डिडक्शन आपको मिलता है अगर पांच कंडीशन सेटिस्फाइड होती है। पहली कंडीशन आपकी ऑडिट होनी चाहिए, दूसरी कंडीशन आप न्यू एम्प्लॉय ऑब्वियसली जो रिक्रूट कर रहे हैं उनका सैलरी 25,000 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तीसरी कंडीशन ये है कि वो आरपीएफ में पार्टिसिपेट करते हो, चौथी कंडीशन ये है कि वो 240 डेज या उससे ज़्यादा काम किया है, पांचवी कंडीशन उसमें यह है कि उनको जो आप पे कर रहे हो वो पे कर रहे हो वो आप कैसे करना चाहिए, मीन्स आपको कैश में पे नहीं करना है, अकाउंट पे चेक, अकाउंट पे डिमांड ड्राफ्ट या any mode of electronic clearing system से उनको रेम्यूनरेशन पे करना है। उसमें एक और चीज़ समझना, जो 240 डेज है उसकी जगह 150 डेज आ जाएगा। अगर आप मैन्युफैक्चरिंग ऑफ अपैरल्स या फुटवेयर या लेदर के बिजनेस में हो तो वहाँ पे 150 डेज देखना पड़ेगा। तो पहली चीज़ आप देखोगे यहाँ पे जो 20 एम्प्लॉय रिक्रूट किए हैं उसमें आपने 12 एम्प्लॉय तो फर्स्ट मई को रिक्रूट किए हैं और बाकी वाले जो एम्प्लॉय है फर्स्ट अगस्त को रिक्रूट किए। तो एक बात बताओ, अगर यहाँ पे आप देखोगे तो मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस तो वो अपेरल्स वाला नहीं है, तो 240 डेज देखेंगे। तो अगर आप 240 डेज देखते हो ना तो अगस्त से काउंट करोगे तो भी आपका 240 डेज तो हो ही रहा है, क्योंकि अगर आप अगस्त से काउंट करते हो एक बार, चलो आप एक बार करके देखिए अगस्त से काउंट, तो अगस्त से काउंट करते हो फर्स्ट अगस्त से, क्योंकि मई वाले का तो 240 डेज हो ही रहा है। अगस्त से काउंट करते हो तो अगस्त का 31, सितंबर का 30, 31 अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, Feb and March I think, right. So it's exactly 240 days आ रहा है, एग्जैक्टली 240 डेज हो रहा है। अरे उससे ज़्यादा आ रहा है क्या? हाँ, तो 240 डेज से ज़्यादा आ रहा है। तो मुझे एक बात बताओ, यहाँ पे ऐसे भी आपका 240 डेज से ज़्यादा हो रहा है, तो इस पर्टिकुलर केस में 240 या उससे ज़्यादा दिन, दिन है तो आपको एटी डबल जे डबल ए का डिडक्शन मिलेगा। वॉट एवर आपने एमोल्यूमेंट्स पे किया उसका 30%। तो देखिए सीधा आप डिडक्शन पार्ट में जाएंगे और डिडक्शन पार्ट में आप यहाँ पे देखेंगे तो देखिए 30% of employee cost of the new employee employed during the previous year 22-23 allowable as deduction, तो 30% 31,44,000 का कैसे आया? 12 एम्प्लॉय 18,000 और आपका 11th मंथ में से और से, और बाकी 8 एम्प्लॉय है उनका 12 मंथ का एट, अ, 12,000 8 मंथ का, तो जितना भी आता है उसका आपने कितना परसेंट किया, 30% किया, तो इतना आपको डिडक्शन इस साल में एटी डबल जे डबल ए में मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्या दे रखा है next point. He has earned 30,000 and 45,000 as interest on saving bank deposit and fixed deposit respectively. अब एक बात बताओ, उसका सेविंग बैंक पे इंटरेस्ट है वो आपको मिला है 30,000 एंड आपका एफडी का 45,000। एक बात बताओ, यहाँ पे वर्ड ही हैज अर्न दे रखा है। You know that in, uh, like, uh, जब पहले वाले क्वेश्चंस मैंने कराए उसमें मैंने बताया था कि अगर मान लो अर्न दे रखा है या इनकम दे रखा है तो आपको मानने का है कि ये ग्रॉस इनकम है, लेकिन अगर मान लो ये रिसीव्ड दे रखा है या क्रेडिटेड टू बैंक अकाउंट दे रखा है तो आपको ये मानने का है कि ये नेट इनकम है। तो यहाँ पे आप ग्रॉस इनकम मानोगे तो 30,000 45,000 पहले तो आप टैक्सेबल कर दीजिए, कहाँ पे, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में। तो ये 30,000 ये 45,000 टैक्सेबल कर दिया। अब आप क्या करेंगे कि एक टीटीए का डिडक्शन ले सकते हैं। तो जो टीटीए का डिडक्शन है वो सेविंग बैंक इंटरेस्ट पे आप ले सकते हैं मैक्सिमम 10,000 का। तो ये आपने 80 टीटीए का डिडक्शन ले लिया 10,000 का 80 टीटीए में। चलिए उसके बाद में नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं। He also sold his vacant land on 1/12/2022। उसने एक वैकेंट लैंड बेचा है इसी साल में 13 लाख में। The stamp duty value of land at the time of transfer is 14 lakh. उसका जो एचडीवी है ट्रांसफर की डेट पे 14 लाख है। लेकिन एक बात बताओ, एचडीवी 14 लाख है और उसने ट्रांसफर किया है 13 लाख में। आप मुझे बताइए क्या इसका स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू है वो कंसिडरेशन के 110% से ज़्यादा है या नहीं? बाबू नहीं है। एक बात बताओ, 110% कितना होता? 14,30,000 होता। सो 14,30,000 से ज़्यादा तो नहीं है ना यार, यहाँ तो 14 लाख ही है। तो एक बात बोलूँ मैं आपका, ये जो 13 लाख है यही आपका फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन माना जाएगा। आगे क्या दे रखा है, तो 13 लाख है वो आप फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन ले लीजिए। अब एक बात समझना, आगे क्या दे रखा है, आगे दे रखा है the FMV of the land as on 1 April 2001 was 4.8 lakh and stamp duty value on that date was 3.8 lakh. आपने जो ये असेट खरीदी थी उसकी फेयर मार्केट वैल्यू 1/4/2001 की 4.8 लाख है और स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू है वो 3.8 लाख है, कब की, 1/4/2001 की। And the land was acquired by him in the 1997 for 2.8 lakhs. He had incurred the registration expenses of 12,000 at that time. अब एक बात बताओ, उसकी कॉस्ट कितनी थी? उसकी कॉस्ट है 2.8 लाख एंड उसके साथ में 12,000 भी ऐड कर दीजिए, क्योंकि परचेज के टाइम पे जो भी खर्चे होते हैं वो आपके कॉस्ट में आ जाते हैं। तो इसका मतलब ये बोलूँ मैं, आपकी कॉस्ट है वो 2,92,000 है, तो कॉस्ट 2,92,000 है और ये असेट 1/4/2001 से पहले खरीदा हुआ है, तो मैं बोलूँ आप क्या लेंगे, FMV as on 1/4/2001 और आपकी कॉस्ट विच एवर इज हायर। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, एक दो साल पहले अमेंडमेंट हुआ था कि this FMV as on 1/4/2001 can not be higher than SDV as on 1/4/2001। ये एसडीवी से ज़्यादा नहीं हो सकता। तो यहाँ पे आपका एसडीवी जो 3.8 है वही एफएमवी बन जाएगा। तो 3.8 एंड 292, इसमें से हायर कितना है आपका, इसमें से 3.8 इज अ हायर, तो आपकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन 3.8 लाख होगी और उस पर फिर आपको इंडेक्सेशन करने को मिलेगा। तो यहाँ पे 3,80,000 मल्टीप्लाई बाय 331 डिवाइड बाय 100 करेंगे तो this will be your index cost of acquisition, और ये तुम्हारा है वो net long term capital gain है वो आ जाएगा। This is called your long term capital gain करके। चलिए उसके बाद में लास्ट एडजस्टमेंट क्या दे रखा है, he paid the insurance premium of 49,000 towards the life insurance policy of, of his son who is not dependent on him. अब एक बात बताओ, उसके बेटे के लिए उसने लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी ली, इसका डिडक्शन आपको कौन सी सेक्शन में मिलता है, 80C में मिलता है। अब एक बात बताओ, 80C में है ना लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी या फिर पीपीएफ है, वो या तो खुद के लिए लेना पड़ता है, स्पाउस के लिए लेना पड़ता है या चिल्ड्रन के लिए लेना पड़ता है। अब यहाँ पे चिल्ड्रन डिपेंडेंट है या नहीं उससे फर्क नहीं पड़ता। एक बात बताऊं, ये जो डिपेंडेंट वाला वर्ड है ना वो सिर्फ 80D की सीरीज में आता है, मीन्स 80D में आता है, 80DD में आता है, 80DDB में आता है, उसके अलावा कहीं पे भी डिपेंडेंट वर्ड नहीं आता। 80D में जो आता है वो आता है डिपेंडेंट चिल्ड्रन के लिए, 80DD में आता है डिपेंडेंट रिलेटिव के लिए, और 80DDB में आता है दैट इज डिपेंडेंट रिलेटिव के लिए। तो एक बात बताओ, कहीं और डिपेंडेंट वर्ड नहीं आता, तो यहाँ पे आप 80C में इसका डिडक्शन ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो ये 80C में ले लीजिए, टोटल 144 80C का हो गया, eighty double J double A का ये हो गया और ये हो गया, और इसको आप जो टोटल डिडक्शन लेस कर दीजिए, आपके पास में टोटल इनकम आ गया और यहाँ टोटल इनकम ये आ गया। अब आप इस पर टैक्स निकालिए। टैक्स कैसे निकालेंगे, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है उस पर 20% से टैक्स लग जाएगा और बाकी वाले पे नॉर्मल स्लैब रेट से टैक्स लग जाएगा। This is call your net tax liability, ये आपकी नेट टैक्स लाइबिलिटी आएगी। अब एक चीज समझना, यहाँ बड़ा इंटरेस्टिंग पार्ट आता है।
क्या यहाँ पे एएमटी आएगा या नहीं? आंसर इज यस. देखिए एएमटी आएगा। आप याद करिए मैंने आपको क्या बताया हुआ है, अगर कोई भी एसएससी है वो इन तीन में से कोई भी एक डिडक्शन लेता है, या तो कौन सा टेन डबल ए लेता है, या थर्टी फाइव ए डी लेता है, या बेटा एटी आई ए से लेके और एटी आर आर बी लेता है। और एक चीज़ ध्यान रखना, eighty double J double A है वो आपके इसमें eighty I A to R R B में आ जाता है। एटी आई ए से एटी आर आर बी में eighty double J double A है वो आ जाता है, और eighty double J double A जब इसमें आता है, इसका मतलब ये हुआ कि एक बात बताओ, इस सेक्शन में तो दो डिडक्शन लिए है, एक तो कौन सा लिया है eighty double J double A जा मत आ, ये एक दूसरा आपने कौन सा लिया है आपका टेन डबल ए लिया है। तो यहाँ पे दो डिडक्शन ले रहे हैं, तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना पड़ेगा ए एम टी का भी। और ए एम टी का जब आप ध्यान रखेंगे तो आप क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले आप अपनी नेट टैक्सेबल इनकम ले लीजिए, उसमें आप ऐड कर दीजिए टेन डबल ए का deduction, eighty double J double A का डिडक्शन, और जो भी बचता है इस पे आप ले लीजिए 18.5%। और देखिए अगर ये तुम्हारा adjusted total income individual H U F A O P B O I artificial juridical person के केस में अगर ये 20 लाख से ज़्यादा नहीं होता तो, तो ए एम टी नहीं लगता, बट यहाँ पे ए एम टी भी लगाना पड़ेगा। हेल्थ एंड एजुकेशन सेस ऐड कर दीजिए, ये आपका ए एम टी आ गया। अब यहाँ पे आप देखेंगे आपका नॉर्मल टैक्स लाइबिलिटी 491,160 था और ए एम टी आपका 867,050 है, तो यहाँ पे ए एम टी ज़्यादा है, आपको ए एम टी पे करना पड़ेगा। और जब आप ए एम टी पे करोगे तो आपको ए एम टी क्रेडिट बन जाएगा, जितना ज़्यादा ए एम टी है as per the normal tax remaining आपका ए एम टी क्रेडिट हो जाएगा। अब एक और चीज़ समझना है यहाँ पे, यहाँ पे ऐसा नहीं बोला हुआ कहीं पे भी कि 115 BAC को इग्नोर करो, तो यहाँ पे 115 BAC भी देखना पड़ेगा। अब एक बात बताओ, जब आप 115 BAC के हिसाब से इनकम निकालोगे तो क्या-क्या चीज़ें चेंज हो जाएगी। एक तो आपको पता है हाउस प्रॉपर्टी में जो सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी में जो 90,000 का आपने डिडक्शन लिया था वो आप एड बैक कर दीजिए, क्योंकि सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी में जो इंटरेस्ट का डिडक्शन है 24B का वो नहीं मिलता है, तो यहाँ पे 90,000 का जो एसओपी में सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी का इंटरेस्ट था वो ऐड कर दीजिए। दूसरा मैं आपको बोलूँ, आपको कौन-कौन से डिडक्शन नहीं मिलते, तो उसके बाद अंडर चैप्टर 6 से एक भी डिडक्शन नहीं मिलता, सिर्फ eighty double J double A मिलता है और एटी तुम्हारा कौन सा वाला दूसरा आपको पता है एटी सी सी डी टू मिलता है। तो यहाँ पे मैंने ग्रॉस टोटल इनकम जो नॉर्मल रेट से निकाली थी नॉर्मल केस में वो ले लिया। उसमें क्या किया मैंने, जो आपका 90,000 का हाउस प्रॉपर्टी में सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी का जो लॉस था वो मैंने एड बैक कर दिया, ये मेरा ग्रॉस टोटल इनकम हो गया, इसमें से कोई भी डिडक्शन नहीं मिलेगा, but eighty double J double A तो मिलेगा ना, तो eighty double J double A ले लिया। और बेटा यहाँ पे टेन डबल ए का वगैरह कोई डिडक्शन नहीं मिलेगा, यहाँ पे आपका एटी सी वगैरह नहीं मिलेगा, एटी टी टी ए नहीं मिलेगा, ये कोई भी डिडक्शन नहीं मिलेगा। और ये आपका आ गया नेट टैक्सेबल इनकम। और इस नेट टैक्सेबल इनकम पे फिर आपके पास में जो छह स्लैब रेट होती है, 5%, 10%, 15%, 20%, 25%, 30%, उससे आप टैक्स निकाल दीजिए। और अब आप देखिए कि आपका यहाँ पे नेट टैक्स पेबल कितना आता है। और अब आप बताइए कि यहाँ पे क्या उसको नॉर्मल हिसाब से जाना चाहिए या फिर उसको लाइक क्या बोलते हैं 115 BAC के हिसाब से जाना चाहिए, जो उसके लिए मोर बेनिफिशियल है वो वाला बेनिफिट उसको दे दीजिए। अब एक चीज़ समझना, अगर कोई भी एसएससी है ना, ये आप कान खोल के सुन लीजिए ला, अगर कोई भी असेसी 115 बा फॉलो करता है, 115 बेब फॉलो कर बेब फॉलो करता है, 115 बैक फॉलो करता है या 115 बैड फॉलो करता है, अगर ये सेक्शन में से कोई भी सेक्शन फॉलो करता है ना तो उसमें बेटा एएमटी या मैट नहीं लगता। तो यहाँ पे एएमटी या मैट नहीं लगेगा अगर ये नई सेक्शन फॉलो करता है तो। आप एक काम करिए, मैं आपको 2 मिनट का टाइम देता हूँ और 2 मिनट के अंदर अंदर आप चेक कर लीजिए इस क्वेश्चन को और एक बार आप जो है इसके आंसर देख लीजिए, कहीं पर कोई गलती तो नहीं है ना, चेक कर लीजिए एक बार आप। यस पीपल डन। चलिए उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 6 भी ऑलरेडी डन, हम ऑलरेडी कर चुके हैं। उस वाले पार्ट में आप देखोगे, आपको चेक करोगे आपको मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 7 है वो हम ऑलरेडी कर चुके हैं पहले। उसके बाद में आप 7 के बाद में देखेंगे तो क्वेश्चन नंबर 8 है वो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 9 जो है वो मैंने उसमें कराया नहीं था, बट मैंने आपको हिंट दिया था। तो ये सिमिलर क्वेश्चन आपके कंपाइलर में है, आप इजीली देखेंगे तो आपसे ये इजीली हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 9 में कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नंबर 10 है वो हम ऑलरेडी कर चुके हैं, तो जो क्वेश्चन नंबर 10 है वो भी हमारा हो चुका है।
क्वेश्चन नंबर 10 के बाद में आप देखेंगे तो क्वेश्चन नंबर 11 बिजनेस ट्रस्ट से रिलेटेड है, we already done that question. Question number 12 हम ऑलरेडी कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 13 है वो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 13 के बाद क्वेश्चन नंबर 14 है वो ऑलरेडी कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 14 के बाद में अगर मैं क्वेश्चन नंबर 15 की बात करूँ तो देखो क्वेश्चन नंबर 15 है ना, ये तो सेम क्वेश्चन है जैसा आपके कंपाइलर में दे रखा है। तो आपके कंपाइलर में जो क्वेश्चन दे रखा है ना वो same question as it is question ये वाला क्वेश्चन है, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए क्या दे रखा है, Lords INC, a British company, received in previous year 22-23 income by way of fees for technical service of rupees 3.2 crore from Yamuna Limited, a Indian company, in pursuance of an agreement between Yamuna Limited and Lords INC entered into the year 2012, which is approved by the central government and expenses incurred earning such income is 28 lakh. आपसे पूछा क्या है? Examine the taxability of above sum in hands of the Lords INC as per the provision of the Income Tax Act 1961 and the requirement, if any, to file the return of income assuming that the Lords INC does not have a permanent establishment in India. अब एक चीज समझना, एक सेक्शन हुआ करती है आपके नॉन रेजिडेंट टैक्सेशन में, दैट इज 115A, और 115A क्या बोलती है कि अगर किसी भी नॉन रेजिडेंट को या फॉरेन कंपनी को इंडिया से कोई भी रॉयल्टी मिलता है या फिर एफटीएस मिलता है, और अगर इस नॉन रेजिडेंट फॉरेन कंपनी का इंडिया में पी नहीं है, इंडिया में परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट नहीं है, परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट नहीं है और रॉयल्टी और एफटीएस मिलता है और गवर्नमेंट ने उस अग्रीमेंट को अप्रूव किया है, तो वो रॉयल्टी एफटीएस है वो टैक्सेबल हो जाता है 10% की रेट से। बट बाबू वो आपका ग्रॉस रॉयल्टी टैक्सेबल होगा, जो ग्रॉस रॉयल्टी है ना वो टैक्सेबल होगा, उसके सामने कोई भी खर्चे अलाउ नहीं होंगे, 10% है वो ग्रॉस रॉयल्टी टैक्सेबल हो जाएगा। अब एक और चीज़ समझना, अगर आपकी सिर्फ रॉयल्टी एफटीएस की इनकम है या फिर इंटरेस्ट डिविडेंड है और अगर उस पर टीडीएस कट चुका है तो सेक्शन 115A ये बोलती है कि आपको इंडिया में फिर अपना रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं है, there is no need to file the return. तो पहले का आंसर तो क्या होगा कि एक बात बताइए, यहाँ पे गवर्नमेंट ने अग्रीमेंट अप्रूव किया है और उसको जो है लॉर्ड्स आईएनसी को यहाँ से 3.2 करोड़ का रॉयल्टी मिल रहा है, 28 लाख का एक्सपेंडिचर है, एक्सपेंडिचर अलाउ नहीं होगा, एंड 3.2 करोड़ है, ये ग्रॉस बेसिस 10% से टैक्सेबल हो जाएगा अंडर सेक्शन 115A, 115A में ये टैक्सेबल हो जाएगा। तो आप यहाँ पे आंसर में जाके जब देखेंगे तो यहाँ पे दे रखा है कि it is taxable at the rate 10%, 10% से टैक्सेबल होगा। यहाँ सरचार्ज भी लगेगा क्योंकि जो रॉयल्टी मिल रहा है वो 1 करोड़ से ज़्यादा है और फॉरेन कंपनी के केस में अगर 1 करोड़ से ज़्यादा रॉयल्टी होता है या कोई भी इनकम होता है तो उस पर 2% सरचार्ज आता है, 4% हेल्थ एंड एजुकेशन सेस आता है। तो यहाँ पे बेटा ये टैक्सेबल हो जाएगा at the rate 10% plus 2% plus 4%। यहाँ पे टीडीएस भी काटा जाएगा, आंसर इज यस, टीडीएस भी काटा जाएगा और टीडीएस जो काटना पड़ेगा वो कौन सी रेट से काटना पड़ेगा, दैट इज द 10.0 जी 10.608% है, उस रेट से टीडीएस है, वो टीडीएस कटेगा। टीडीएस कैसे लिया है अपने, अपन ने कैसे लिया है कि बेटा 10% है, फिर सरचार्ज, फिर हेल्थ एंड एजुकेशन सेस। और एक और चीज़ समझना, यहाँ पे सिर्फ आपकी ये रॉयल्टी की इनकम है, तो उस पर्टिकुलर केस में आपको कोई भी अपना इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं है। There is no need to file the return, आपको इनकम टैक्स रिटर्न है वो फाइल करने की जरूरत नहीं अगर आपका टीडीएस ऑलरेडी डिडक्ट हो चुका है तो। चलिए उसके बाद दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा है इन्होंने कि suppose if Lords INC has a permanent establishment in India and the contract agreement with the Yamuna Limited for rendering the technical service is effectively connected with such PE in India, examine the taxability based on the following detail provided for the related to the previous year 22-23। अगर एक बात बताओ, लॉर्ड्स आईएनसी का अगर इंडिया में पीई है तो क्या होगा? अब एक चीज समझना, अगर मान लो इंडिया में लॉर्ड्स आईएनसी का पीई है, परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट है, तो एक सेक्शन हुआ करती है 44 डीए करके, और 44 डीए क्या बोलता है कि अगर कोई भी नॉन रेजिडेंट है या फॉरेन कंपनी है उसका इंडिया में पीई है तो आपको क्या करना पड़ेगा ना, वो पीई का इंडिया में पी एंड एल बनाना पड़ेगा और पीई का प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाना पड़ेगा। उसकी बाय साइड में जो रॉयल्टी एफटीएस वगैरह रहेगा वो क्रेडिट साइड में जाएगा और डेबिट साइड में आपके उसके एक्सपेंडिचर जो भी है वो अलाउ हो जाएंगे और जो भी नेट प्रॉफिट बचेगा उस नेट प्रॉफिट पे फिर नॉर्मल रेट से टैक्स लगेगा। यहाँ पे फिर 10% का टैक्स रेट का बेनिफिट नहीं मिलेगा, नॉर्मल रेट से टैक्स लगेगा, ऐसा सेक्शन 44 डीए बोलती है। अब आप मुझे बोलेंगे नॉर्मल रेट का मतलब क्या, तो जैसे फॉरेन कंपनी के लिए नॉर्मल रेट है वो 40% होगी तो 40% से टैक्स लग जाएगा करके, ठीक है। अगर मान लो ये अदर देन फॉरेन कंपनी होता तो उस पर्टिकुलर केस में स्लैब रेट से टैक्स लगता, अगर इंडिविजुअल एचयूएफ वगैरह होता तो उस पर है वो आपका स्लैब रेट से टैक्स लगता, तो इस पर नॉर्मल रेट से टैक्स लग जाएगा। अब आप बोल रहे हो सर कि यहाँ पे क्रेडिट साइड में इनकम ले लीजिए, डेबिट साइड में एक्सपेंडिचर ले लीजिए। देखो क्या सब एक्सपेंडिचर अलाउ होंगे? एक बात बताओ, ऑल एक्सपेंडिचर अलाउ होते हैं लेकिन दो एक्सपेंडिचर अलाउ नहीं होंगे। कौन कौन से? एक तो एक चीज ध्यान रखना कि अगर मान लो ये परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट से रिलेटेड कोई खर्चा नहीं है, means any expenditure which is not related to this PE in India, अगर कोई इंडिया में जो पीई है उससे रिलेटेड एक्सपेंडिचर है, मींस होली एंड एक्सक्लूसिवली उस पीई से रिलेटेड है, वो एक्सपेंडिचर ही डेबिट में आएंगे। अगर कोई एक्सपेंडिचर पीई से रिलेटेड नहीं है तो वो डेबिट में नहीं आएगा। और दूसरी चीज ध्यान रखना, अगर इस पीई ने किसी दूसरी पीई को कोई एक्सपेंडिचर पे किया है या हेड ऑफिस को कोई एक्सपेंडिचर पे किया है जो उसका एक्चुअल एक्सपेंडिचर नहीं है, और अगर इसने इसको पे किया है तो वो सब अलाउ नहीं होगा। इसका मतलब क्या हुआ, एक बात समझना, मैं वापस बोल रहा हूँ कि ये जो पीई है, इस पीई ने जो अपने हेड ऑफिस को कोई खर्चे पे किए हैं या फिर मान लो दूसरी पीई को खर्चे पे किए हैं, वो अलाउ नहीं होते, वो अलाउ नहीं होंगे। बाकी वाले कोई भी खर्चे जो है, जो इंडिया की पीई से रिलेटेड खर्चे हैं, वो सब यहाँ पे अलाउ हो जाएंगे। तो देखिए इस क्वेश्चन में क्या दे रखा है अगर इंडिया में पीई है तो आप क्या करेंगे, जो fees for technical service received from Yamuna limited है ये पी एंड एल के क्रेडिट में जाएगा। Expenditure incur for earning such income है ये पी एंड एल के डेबिट में जाएगा। Fees for technical service received from other Indian companies in pursuance of approved agreement entered between so and so time, ये भी पी एंड एल के क्रेडिट में जाएगा। इससे रिलेटेड जो खर्चे हैं 21 लाख के, ये पी एंड एल के डेबिट में जाएंगे। Expenditure not wholly and exclusively incurred for the purpose of such PE, अगर पीई से रिलेटेड खर्चा नहीं है तो ये वाला खर्चा है ये आपके पी एंड एल के डेबिट में नहीं जाएगा। This expenditure is not allowed, ये पी एंड एल के डेबिट में नहीं जाएगा। और amount paid by PE to HO, अगर पीई ने एचओ को अगर कोई भी अमाउंट पे किया है not being in the nature of reimbursement of actual expenditure, अगर मान लो ये एक्चुअल खर्चा हुआ होता और उसका अगर रीएम्बर्समेंट होता तो तो चलता, बट ये बाकी वाला अगर खर्चा है, जैसे बहुत बार क्या होता है पीई अपने एचओ को कोई खर्चे पे करती है तो वो सब अलाउ नहीं होंगे, तो ये भी अलाउ नहीं होगा। और आप क्या करेंगे, देखिए ये वाला क्रेडिट में जाएगा, ये वाला क्रेडिट में जाएगा, ये वाले दो एक्सपेंडिचर है वो डेबिट में जाएंगे, जो आपका नेट इनकम आएगा उस पर नॉर्मल रेट से टैक्स लग जाएगा अंडर सेक्शन 44 डीए करके। चेक कर लीजिए आप इसका आंसर, सेम ऐसा का ऐसा क्वेश्चन आपके कंपाइलर में भी दे रखा है। चलिए उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, that is the question number 16। और क्वेश्चन नंबर 16 है वो नॉन रेजिडेंट टैक्सेशन से, ये क्वेश्चन पोएम से रिलेटेड है। पोएम का मतलब होता है place of effective management and control. अब एक बात समझना, नॉर्मली क्या होता है, जो इंडियन कंपनी है ना वो तो हमेशा रेजिडेंट मानी जाती है, लेकिन फॉरेन कंपनी है वो इंडिया की रेजिडेंट तभी बनती है अगर फॉरेन कंपनी का पोएम इंडिया में है। क्या है, पोएम जो है वो इंडिया में है, लेकिन पोएम इंडिया में है या नहीं वो कैसे पता चलेगा, तो उसके लिए एक सीबीडीटी की गाइडलाइंस है और आपको गाइडलाइंस को फॉलो करना पड़ेगा जिसको हम पोएम गाइडलाइंस बोलते हैं। अगर वो पोएम गाइडलाइंस को जब आप फॉलो करते हो तब आपको पता चलेगा कि भैया यहाँ पे जो है वो इंडिया में पोएम है या नहीं है। अब एक बात समझना, पोएम गाइडलाइंस क्या है कैसे है वो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। तो सबसे पहले आप एक चीज़ समझिए, अगर कोई फॉरेन कंपनी है और फॉरेन कंपनी, अगर कोई फॉरेन कंपनी है, ध्यान देना मेरे वर्ड्स पे, और फॉरेन कंपनी के केस में अगर दो चीज़ें सेटिस्फाइड हो गई, एक तो उसका एबीओआई टेस्ट फुलफिल हो गया, एबीओआई टेस्ट का मतलब होता है active business outside India, and दूसरा अगर उसकी majority of board of director का मीटिंग्स जो है वो आउटसाइड इंडिया हुआ है, तो उस केस में ये माना जाएगा कि उसका पोएम इंडिया के बाहर है और वो इंडिया के लिए नॉन रेजिडेंट है। मैंने क्या बोला, देखिए फॉरेन कंपनी के लिए अगर दो चीज़ें, दो कंडीशन सेटिस्फाइड हो गई, पहला तो अगर उसका एबीओआई टेस्ट फुलफिल हो गया, एबीओआई का मतलब होता है एक्टिव बिजनेस आउटसाइड इंडिया, और दूसरा है कि अगर मेजोरिटी बोर्ड मीटिंग इंडिया के बाहर है तो उसका ये माना जाएगा उसका पोएम इंडिया के बाहर है। अब आप बोलोगे एबीओआई टेस्ट फुलफिल कब माना जाता है, तो देखो एबीओआई टेस्ट फुलफिल कब माना जाएगा, जब चार कंडीशन सेटिस्फाइड होनी चाहिए। पहली कंडीशन तो यह है कि उस कंपनी का जो पैसिव इनकम है ना, that should not be more than 50% of the total income. Means उस कंपनी का passive income should be restricted to the 50% of total income, it should not be more than 50% of total income. In simple word बोलूँ तो टोटल इनकम में पैसिव इनकम 50% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
दूसरी कंडीशन, उसका लेस देन 50% असेट इंडिया में सिचुएटेड होना चाहिए, उसका लेस देन 50% नंबर ऑफ एम्प्लॉय है वो इंडिया में होने चाहिए और रेजिडेंट होने चाहिए। और बेटा जो इंडिया में एम्प्लॉय है उनका जो पेरोल एक्सपेंडिचर है उसका टोटल पेरोल एक्सपेंडिचर का लेस देन 50% होना चाहिए। अगर ये चारों कंडीशन सेटिस्फाइड हो जाती है तो ये माना जाएगा कि उस कंपनी का एबीओआई टेस्ट फुलफिल हो गया, active business outside India test. अब एक बात बताओ, वापस बोल रहा हूँ, एबीओआई टेस्ट कब फुलफिल होता है? जब चार कंडीशन सेटिस्फाइड होती है। पहली कंडीशन यह है कि passive income should be up to 50% of total income. In simple word I can say that passive income should not be more than 50% of the total income. दूसरी कंडीशन यह है, अब आप बोलोगे पैसिव इनकम बोलते किसको है, तो देखो पैसिव इनकम का मतलब क्या होता है कि अगर मान लो या तो आपका परचेज एंड सेल्स दोनों एसोसिएट एंटरप्राइज को है, मीन्स जो आपने परचेज किया एंड सेल किया, अगर वो दोनों एसोसिएट एंटरप्राइज को है तो वो पैसिव इनकम माना जाता है। मतलब परचेज एंड सेल्स है, मतलब परचेज भी आपने एसोसिएट एंटरप्राइज को किया और सेल भी आपने एसोसिएट एंटरप्राइज को किया, तो वो तुम्हारा वो इनकम जो होगा वो पैसिव इनकम माना जाएगा। या फिर तुम्हारा जो कैपिटल गेन का इनकम है वो पैसिव इनकम माना जाएगा। उसके बाद में जो इंटरेस्ट का इनकम है या फिर डिविडेंड का इनकम है वो तुम्हारा पैसिव इनकम माना जाएगा। तो जो कैपिटल गेन का इनकम है, इंटरेस्ट का इनकम है, डिविडेंड का इनकम है, वो पैसिव इनकम माना जाएगा। लेकिन अगर आपका मान लो लेंडिंग का बिजनेस है तो इंटरेस्ट का इनकम है वो तुम्हारा एक्टिव इनकम हो जाएगा। तो पहली कंडीशन एबीओआई टेस्ट की क्या है, आपका passive income should not be more than 50% of total income. जितनी भी आपकी टोटल असेट है उस फॉरेन कंपनी की, उसमें से लेस देन 50% असेट इंडिया में होनी चाहिए। जितने टोटल एम्प्लॉय है उसमें लेस देन 50% एम्प्लॉय है वो इंडिया में होने चाहिए। और जो इंडिया में एम्प्लॉय है उनके लिए जो पेरोल का खर्चा है वो टोटल पेरोल खर्चे का 50% से कम होना चाहिए। तो उस पर्टिकुलर केस में वो एबीओआई टेस्ट फुलफिल हो जाएगा। और अगर मान लो मेजोरिटी बोर्ड मीटिंग इंडिया के बाहर होती है तो उस कंपनी का पोयम है वो ये माना जाएगा इंडिया के बाहर है और वो इंडिया के लिए नॉन रेजिडेंट बन जाएगी। तो देखिए एक क्वेश्चन दे रखा है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। ABC Limited, a software giant in India, set up a 100% subsidiary company by name of the HHD INC in the Switzerland on the 1st April 2022. तो एक कंपनी है SHD INC in the Switzerland. The subsidiary company SHD INC is mainly engaged in the software service, hardware service and data backup service in the three different countries. Means वो कंपनी कहाँ कहाँ काम कर रही है, स्विट्जरलैंड में कर रही है, स्वीडन में कर रही है और इंडिया में, इंडिया में कर रही है। The following information is furnished by the HSD for the previous year 22-23. सबसे पहले दे रखा है value of asset as per the books of accounts, crore crore में दे रखी है। स्विट्जरलैंड में उनकी 24 करोड़ की असेट है, स्वीडन में उनकी 12 करोड़ की असेट है और इंडिया में उनकी 24 करोड़ की असेट है। तो इन सिंपल वर्ड में बताऊं, अगर आपको यहाँ टोटल असेट निकालनी है तो टोटल असेट आप कैसे निकालेंगे, तो 24 करोड़ उसके बाद में आप 12 ऐड कर दीजिए उसमें एंड 24 ऐड कर दीजिए, तो टोटल हो गया उसका 60 करोड़ का असेट। तो उसका जो टोटल असेट है वो 60 करोड़ का असेट है उस कंपनी का। उसके बाद number of employee working in thousands, तो कितने एम्प्लॉय वर्क कर रहे हैं, थर्टी थाउजेंड है वो स्विट्जरलैंड में, स्वीडन में कर रहे हैं टेन तो फोर्टी हो गया, और ट्वेंटी एट इंडिया में, तो इसका मतलब सिक्सटी एट थाउजेंड एम्प्लॉय है वो काम कर रहे हैं पूरे वर्ल्ड में मिला के। पेरोल एक्सपेंडिचर कितना है जो स्विट्ज़रलैंड में उनके लिए फोर करोड़ रुपीज़, जो स्वीडन में उनके लिए टू पॉइंट सिक्स करोड़ और जो इंडिया में उनके लिए फाइव पॉइंट फोर करोड़। तो इसकी अगर आप टोटल निकाल करेंगे तो फोर करोड़ प्लस two point six crore plus आप करेंगे five point four crore, it's comes to the twelve crore. तो ट्वेल्व करोड़ रुपीज़ है वो टोटल आपका क्या है एम्प्लॉय का पेरोल एक्सपेंडिचर। आगे दे रखा है अदर इंफॉर्मेशन, आपसे पूछा हुआ है breakup of the total income, उसमें बोला हुआ है twenty eight crore derived from the, उनकी टोटल इनकम एटी करोड़ है, बट एटी करोड़ में क्या है twenty eight crore derived from the transaction where purchase are made from associate enterprise and sold to non associate enterprise. एक बात बताइए, ये इनकम एक्टिव है या पैसिव? राइट आंसर है एक्टिव इनकम है। देखो पैसिव इनकम उसको बोलेंगे जिसमें परचेज एंड सेल दोनों एसोसिएट एंटरप्राइज को हो रहा है, मींस परचेज भी एसोसिएट एंटरप्राइज को, सेल्स भी एसोसिएट एंटरप्राइज को, तो उस पर्टिकुलर केस में वो तुम्हारा पैसिव होगा। twenty four crore derived from the transaction where both purchase and sales made from the associate enterprise, तो ये तुम्हारा बेटा पैसिव इनकम हो जाएगा। दूसरा sixteen crore derived from the transaction where purchase are made from non associate enterprise and sold to associate enterprise, ये आपका एक्टिव इनकम है। Eight crore by way of the income from capital gain on trading on shares, ये तुम्हारा पैसिव इनकम है। And four crore by way of interest from non associate enterprise, ये भी तुम्हारा पैसिव इनकम है। तो आपका टोटल पैसिव इनकम कितना हुआ, एक तो ट्वेंटी फोर करोड़ हुआ, एक तुम्हारा एट करोड़ हुआ और एक तुम्हारा फोर करोड़ हुआ। तो ट्वेंटी फोर एंड एट होता है थर्टी टू एंड फोर होता है आपका थर्टी सिक्स करोड़। तो थर्टी सिक्स करोड़ का इनकम आपका पैसिव इनकम है। अब आपसे पूछा क्या है, during the financial year twenty two twenty three total five board meeting were held, two in India, one in Sweden and two in the Switzerland. तो टोटल आपकी जो मीटिंग हुई वो कितनी हुई, तो यहाँ पे इन्होंने बोला है फाइव बोर्ड मीटिंग हुई है, जिसमें से दो इंडिया में हुई है और तीन इंडिया के बाहर हुई है। Means one in Sweden and two in Switzerland, means three meeting held outside India. तो मैं बता दूं मेजोरिटी बोर्ड मीटिंग इंडिया के बाहर हुई है, पहली कंडीशन तो सेटिस्फाइड हो गई। अब आपको ये देखना पड़ेगा एबीओआई टेस्ट फुलफिल हो रहा है या नहीं, और एबीओआई टेस्ट कब फुलफिल माना जाता है, सबसे पहले आपकी टोटल इनकम है पैसिव इनकम फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो मुझे बताइए आपकी टोटल इनकम है वो 80 करोड़ है, उसका 50 परसेंट कितना होगा, 40 करोड़। एक बात बताइए पैसिव इनकम सिर्फ 36 करोड़ है, means passive income is not more than 50 percent of the total income. So first condition satisfied. दूसरी कंडीशन, आपकी टोटल असेट में इंडिया में असेट है वो लेस देन 50 परसेंट होनी चाहिए। तो देखिए 60 करोड़ का लेस देन 50 परसेंट होता है 30 करोड़, 30 करोड़ से कम है इंडिया में asset, answer is yes, second condition satisfied हो गई। जितने टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉय है उसमें लेस देन 50 परसेंट इंडिया में होने चाहिए, तो 68,000 जो टोटल है उसमें से इंडिया में सिर्फ 28,000 है, तो लेस देन 50 परसेंट है, तो यहाँ पे ये कंडीशन भी सेटिस्फाइड हो गई। और बेटा आपका जो इंडियन एम्प्लॉय है उनके लिए जो टोटल पेरोल का एक्सपेंडिचर होता है कंपनी का, उसमें से इंडियन एम्प्लॉयज के लिए लेस देन 50 परसेंट होना चाहिए, तो 12 करोड़ का 50 परसेंट होता है आपका 6 करोड़, तो 6 करोड़ से कम है इंडियन एम्प्लॉयज के लिए, आंसर इज यस. तो यहाँ पे ऑल कंडीशन सेटिस्फाइड हो जाती है, तो यहाँ पे एबीओआई टेस्ट फुलफिल हो रहा है।
एंड उसके साथ साथ में मेजोरिटी बोर्ड मीटिंग है वो इंडिया के बाहर हो रही है, तो ये कंपनी आपकी क्या मानी जाएगी, नॉन रेजिडेंट मानी जाएगी, इसका पोएम इंडिया के बाहर माना जाएगा। और जब पोएम इंडिया के बाहर है तो वो कंपनी आपकी क्या मानी जाएगी, नॉन रेजिडेंट है वो मानी जाएगी। तो चेक कर लीजिए आप इसको एक बार सॉल्यूशन को। चलिए डन हो गया। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 17 जो है, that question number 17 is related to multiple concept. ये मल्टीपल कॉन्सेप्ट बेसिकली ये क्वेश्चन मैंने पेनल्टी से लिया है और पेनल्टी आपकी पता है, you know that 270 ए का पेनल्टी होता है, that is under reported income and misreported income. और जितना भी आपका अंडर रिपोर्टेड इनकम होता है उस पर जो भी टैक्स आएगा उस टैक्स का आपको पता है 50% पेनल्टी लगता है। और अगर वो मिस रिपोर्टेड इनकम है तो जो भी टैक्स आएगा उसका आपको 200% का पेनल्टी लगता है। तो देखिए क्या लिखा हुआ है, आ जाइए सब लोग। Z Private Limited files its return of income for the previous year 22-23 on 30th September 2023, declaring a loss of 14 lakh rupees. तो उन्होंने क्या किया, अपना रिटर्न फाइल किया और रिटर्न में लॉस बताया 14 लाख का। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ कि इस कंपनी ने अपना आरओआई फाइल किया और आरओआई में 14 लाख रुपीस का क्या बताया है, लॉस बताया है। आगे दे रखा है the rate, rate of income tax applicable for the company is 30% है। The tax auditor of Z in his audit report submitted under section 44AB has reported a disallowance of rupees 50,000 towards the personal expenditure of the director as no evidence was produced by the Z in support of this expenditure. However, Z did not disallow the same in its computation and return of income. तो एक बात बताओ, एक एक्सपेंडिचर है जो डिसअलाउड होना चाहिए क्योंकि उसके सपोर्टिंग कोई डॉक्यूमेंट नहीं है, तो यहाँ पे ऑडिट रिपोर्ट में चार्टर्ड अकाउंटेंट ने डिसअलाउड कर दिया लेकिन कंपनी ने उसको अपने रिटर्न में डिसअलाउड नहीं किया, तो मैं बताऊं इंटीमेशन में ये डिसअलाउड हो जाएगा, क्योंकि 143(1 में you know that 5 changes होते हैं, 5 चेंजेस होते हैं। उसमें एक पॉइंट ये भी है कि अगर मान लो सीए ने कोई भी एक्सपेंडिचर डिसअलाउड किया है या सीए ने कोई इनकम को ऐड किया है और आपने अपने रिटर्न में नहीं किया है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, अपने रिटर्न में उसको इंक्लूड करना रहेगा। सॉरी, आपको क्या करना, रिटर्न में, उसमें रिटर्न में इंक्लूड कर देगा। कौन करेगा, सीपीसी। आगे दे रखा है The return of income was processed by the central processing center, making an addition of the 50,000 towards the personal expenditure and the loss under section 143(1 was computed as thirteen lakh fifty thousand. तो एक बात बताओ, जब आपका 143(1 में प्रोसेसिंग हुआ और उसमें आपका लॉस है वो 13,50,000 हो गया, बिकॉज 50,000 का जो भी आपका एक्सपेंडिचर था वो डिसअलाउड हो गया, तो एक्सपेंडिचर डिसअलाउड होगा तो लॉस कम हो जाएगा आपका। अब आगे क्या हुआ, the return of income was selected for the scrutiny assessment by the order pass under section 143(3 में स्क्रूटनी हुआ। The loss as per the normal provision was reduced to ten lakh fifty thousand by making the addition of the 3 lakh. अब उसमें क्या हुआ, 143(3 में स्क्रूटनी हुआ और स्क्रूटनी में आपका लॉस है वो 10,50,000 हो गया। स्क्रूटनी में आपका जो लॉस है वो 10,50,000 हो गया, 10,50,000 आपका स्क्रूटनी में आपका लॉस हो गया, 3 लाख का यहाँ पे लॉस कम हो गया। अब उसके बाद क्या हुआ, the assessment was reopen under section 147 by order pass under section 147 the loss as per the preceding order under section 143(3 was converted into to the income of 2 lakh. अब यहाँ पे क्या हुआ, 147 जब हुआ तो 147 में भाई साहब आपकी इनकम जोरदार बढ़ गई और 12 लाख से 12,50,000 से आपका इनकम बढ़ गया और यहाँ पे बेटा 2 लाख रुपए का आपका पॉजिटिव इनकम आ गया।
2 लाख रुपीज़ है, यहाँ आपका पॉजिटिव इनकम आ गया। अब आपसे कुछ एमसीक्यूज पूछे हुए हैं, तो सबसे पहले हम देखते हैं ये एमसीक्यूज क्या बोलते हैं। सबसे पहला, Which of the following statement regarding the penalty on addition of 50,000 towards the personal expenditure is correct? एक बात बताइए, पहली चीज़ तो मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे जो 50,000 का एड ऑन हुआ, क्या ये अंडर रिपोर्टिंग या मिस रिपोर्टिंग ऑफ इनकम माना जाता है या नहीं? अगर रिटर्न की इनकम और इंटीमेशन की इनकम में चेंज होता है, क्या ये अंडर रिपोर्टेड इनकम माना जाता है या नहीं? Answer is no, this is not treated as under reported income. ये अंडर रिपोर्टेड इनकम नहीं माना जाता और इसमें कोई भी पेनल्टी नहीं लगेगा। तो देखिए यहाँ पे आपका सही आंसर क्या होगा करके, ठीक है, since Z has claimed the deduction on amount incurred towards personal expenditure of the director, Z shall be considered to have underreported income. Answer is no, this is wrong. The underreporting on account of claiming personal expenditure of director as deduction can be misreporting. <laughs> No, no, misreporting नहीं है. Since addition of 50,000 is an adjustment referred under section 143(1), no penalty is leviable in respect of this addition. तो बेटा यह, यह जो तीस, तीसरा पार्ट है, third part, this is the right answer. So in simple word मैं बता दूं, यहाँ पे आपका C जो है वो आपका राइट आंसर होगा। उसके बाद next part, What is the penalty leviable under section 270A as consequence of the assessment under section 143(3) if the addition was not on account of the misreporting? अगर ये misreporting नहीं है, under reporting है 143(3 में, तो यहाँ पे कितना पेनल्टी होगा? तो एक बात बताओ, मैंने आपको ये बताया हुआ है कि इसके बीच में ये जो डिफरेंस है ना, ये तुम्हारा अंडर रिपोर्टेड इनकम माना जाएगा। तो यहाँ पे आपका अंडर रिपोर्टेड इनकम कितना आ जाएगा? तो मैं बोलूँ 3 लाख रुपीज़ का अंडर रिपोर्टेड इनकम आएगा, क्योंकि लॉस कम हो जाता है तो 3 लाख रुपीज़ है, यहाँ पे 3 लाख से आपका लॉस कम हुआ, इतना अंडर रिपोर्टेड इनकम है। अब इस पे टैक्स कैसे निकालेंगे? तो जैसे ही आपका लॉस कम हो जाता है या लॉस से इनकम में कन्वर्ट हो जाता है, तो जितना भी अमाउंट होता है डायरेक्टली आप इस पे टैक्स निकाल दीजिए। तो ये जो 3 लाख है, इस 3 लाख पे आप टैक्स निकालेंगे 30% की रेट से, क्योंकि कंपनी का टैक्स रेट 30% है, और उसमें फिर आप एक काम करिए, ऐड कर दीजिए 4% हेल्थ एंड एजुकेशन सेस, तो आपका टैक्स कितना आता है? तो आप क्या करेंगे, देखिए 3 लाख रुपीज़ आप ले लीजिए और उसका आप 30% करिए, तो 30% कम्स टू 3 लाख का 30% कितना आता है, 90,000 आता है। अब ये 90,000 जो आया उसमें आप 4% जो है वो आप हेल्थ एंड एजुकेशन सेस ऐड कर दीजिए, 93,600 आया और उसका 50% आप पेनल्टी होगा, तो 46,800 का आपका पेनल्टी आ जाएगा। तो 46,800 is your penalty for the under reported income under section 270A। अब एक और चीज़ समझना, नेक्स्ट एमसीक्यू ये बोलता है what is the penalty leviable under section 270A at the time of passing of order under section 147 considering that all the addition are on account of the misreporting of income. अब एक बात समझना, अगर ये मिस रिपोर्टिंग ऑफ इनकम है, मींस ये जो है ये मिस रिपोर्टिंग ऑफ इनकम है, तो मैं बताऊं अंडर रिपोर्टेड इनकम ही मिस रिपोर्टेड इनकम बन जाता है। तो यहाँ पे आपका अंडर रिपोर्टेड इनकम कितना होगा, ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड होगा। तो पहले तो ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड पे आप थर्टी परसेंट की रेट से टैक्स निकालिए, four percent health and education cess add कर दीजिए और जो टैक्स आएगा उसका टू हंड्रेड परसेंट पेनल्टी लगता है अगर ये मिस रिपोर्टिंग है। तो अंडर रिपोर्टेड इनकम अगर मिस रिपोर्टेड की वजह से है तो यहाँ पे टू हंड्रेड परसेंट ऑफ टैक्स का पेनल्टी लगता है। तो ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड लीजिए और सबसे पहले आप उसका थर्टी परसेंट कर दीजिए, उसमें फिर आप एक काम करिए four percent health and education cess add कर दीजिए और उसको मल्टीप्लाई बाय आप टू हंड्रेड परसेंट कर दीजिए, तो I think seven lakh eighty thousand आता है। This seven lakh eighty thousand will be your penalty under section two seventy A का पेनल्टी आपका सेवन लाख एटी थाउजेंड हो जाएगा। उसके बाद में आगे क्या दे रखा है, assume that the addition made in order under section 147 are not on account of misreporting of income. मान लो जो 147 में ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड का एडिशन हुआ है वो मिस रिपोर्टिंग नहीं है, अंडर रिपोर्टेड है, but only on account of under reported. Z wants to claim immunity from the imposition of penalty 270A and initiation of the proceeding under section 276C of the Act by filing an application in this regard before the assessing officer. What are the other condition that need to be satisfied by Z in this regard? Z को कौन-कौन सी कंडीशन है वो सेटिस्फाइड करनी पड़ेगी। एक बात बताओ, जब भी आपको अंडर रिपोर्टेड इनकम होता है ना और उस पर अगर पेनल्टी लगता है तो उसमें क्या होता है ना कि एक सेक्शन ये बोलती है वहां पे कि अगर मान लो आप जो भी उस पर टैक्स आता है, इंटरेस्ट आता है, वो आप पे कर देते हो, मीन्स जो भी ऑर्डर में दे रखा है, डिमांड नोटिस में दे रखा है, डिमांड नोटिस में जितना टैक्स दे रखा है, इंटरेस्ट दे रखा है, वो आप पे कर लेते हो और इसके अगेंस्ट में आप कहीं पे भी अपील में नहीं जाते हो, तो आप एओ को अप्लाई कर सकते हो और एओ आपका पेनल्टी माफ कर सकता है। आप एओ को अप्लाई कर सकते हो और एओ आपका पेनल्टी है वो माफ कर सकता है। तो दो कंडीशन सेटिस्फाइड करनी पड़ेगी। पहली चीज़ तो जो भी आपका डिमांड नोटिस में टैक्स दे रखा है, इंटरेस्ट दे रखा है, वो आप पे कर दीजिए। जो 147 का ऑर्डर रहता है उस ऑर्डर के बाद में डिमांड नोटिस आता है, वो डिमांड नोटिस में जितना भी आपका जो भी, अ, क्या बोलते हैं टैक्स रहता है, इंटरेस्ट रहता है, वो आप पे कर दीजिए टाइम पे और आप अपील नहीं करेंगे। आप ऐसा लिख के देते हैं तो ये पेनल्टी आपकी माफ़ हो सकती है और इसमें बेटा पेनल्टी आपकी माफ़ की जा सकती है। तो देखो क्या कंडीशन सेटिस्फाइड करनी पड़ेगी। पहली condition, pay the tax and interest payable as per the order under section 147 within the period specified in the notice of demand. तो नोटिस ऑफ डिमांड में जो पीरियड दे रखा है उसमें आप पे कर दीजिए, पहला कंडीशन सही है। दूसरा, pay the tax as per the order, नहीं नहीं टैक्स नहीं, आपको इंटरेस्ट भी पे करना पड़ेगा। Contest the addition made in order after paying the tax and interest, ऐसा कोई ऐसा कंटेस्ट करने की जरूरत नहीं है। नो अपील शुड बी और should have been file against the order, आपको अपील फाइल नहीं करनी है। तो यहाँ पे first and last fourth point, first and fourth point, इसका मतलब है डी है, D will be the right answer करके, ठीक है। चलिए उसके बाद में लास्ट पॉइंट पे चलते हैं। Out of the addition 3 lakh made by order under section 143(3), an amount of 1 lakh is on account of the false entry deliberately made by Z in its books of accounts.
Apart from the penalty 270A, what are the other prosecution or penal consequences, if any, that would be attracted in case of, case of the Z? अब एक बात समझना, अगर मान लो आप जो है वो कोई भी गलत एंट्री करते हो, फॉल्स एंट्री करते हो, मीन्स आप क्या करते हो, फेक एंट्री करते हो, फॉल्स एंट्री करते हो, तो आपको पता है एक सेक्शन हुई है 271 ए डी करके एक सेक्शन है, और 271 ए डी क्या बोलती है पता है कि भैया जितना आपका फॉल्स एंट्री का अमाउंट है ना, उतना का उतना 100% तक आपको पेनल्टी लग जाएगा, 100% तक आपको पेनल्टी लगेगा, और सेक्शन 276 सी का आपको प्रोसिक्यूशन जेल भी हो सकती है। तो यहाँ पे एक बात बताइए, 3 लाख में अगर 1 लाख रुपीस आपका फॉल्स एंट्री वाला है तो जो भी तुम्हारा 1 लाख रुपीस है वो 1 लाख रुपीस का उतना का उतना आपको पेनल्टी लग जाएगा under section 271 A D, and उसके साथ साथ में आपको प्रोसिक्यूशन 276 सी का हो सकता है। तो अगर आप फॉल्स एंट्री करते हो उसमें आपको 100% है वो फॉल्स एंट्री के अमाउंट के उतना पेनल्टी लग सकता है करके, ठीक है। तो A will be the right answer. उसके बाद बेटा क्वेश्चन नंबर 18 है वो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 18 है वो मैं आपको ऑलरेडी करा चुका हूं, आप देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है वो भी मैं ऑलरेडी आपको पहले करा चुका हूं। क्वेश्चन नंबर 19 के बाद में क्वेश्चन नंबर 20। अब एक बात समझना, क्वेश्चन नंबर 20 जो है वो क्वेश्चन नंबर 20 की अगर मैं बात करूं, that is F I I और नॉन रेजिडेंट टैक्सेशन से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। अब एक बात समझना, आप इसको ऐसे ही याद रख सकते हैं एफ आई आई को। तो एफ आई आई की जो इनकम होती है ना, पहली चीज़ तो ये है कि अगर कोई फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है उसको अगर रूपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड्स पे इंटरेस्ट मिलता है तो, तो एक सेक्शन होती है 115A, वो ये बोलती है कि इंटरेस्ट 5% से टैक्सेबल होगा। अगर एफ आई आई है और एफ आई आई को जो इंडियन कंपनी है उसने रूपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड्स इशू किया था और उस पर कोई इंटरेस्ट मिलता है तो उस पर आपको 5% की रेट से टैक्स लग जाएगा। ये कहाँ पे दे रखा है तो आप चाहिए तो आप कॉम्पैक्ट में एक बार देख सकते हैं। मैं चलिए मैं आपको यहीं पे बता देता हूँ। तो कॉम्पैक्ट जो है आपका वॉल्यूम नंबर 2 पे जाएंगे और कॉम्पैक्ट वॉल्यूम नंबर जो 2 है उसमें देखिए क्या दे रखा है। तो कॉम्पैक्ट 2 में अगर आप फर्स्ट टॉपिक देखेंगे that is related to your F I I. F I I का कहाँ पे दे रखा है, अरे राजा ये रहा ले एफ आई आई वाला करके, ठीक है। सो एफ आई आई वाला है वो आपको दे रखा है यहाँ पे, देखिए इक्वलाइजेशन लेवी नहीं, इक्वलाइजेशन लेवी से पहले आपका ट्रांसफ़र प्राइसिंग के बाद जो टॉपिक है वो एफ आई आई वाला, चलिए यहाँ पे दे रखा है। तो अगर मैं एफ आई आई की बात करूँ तो एफ आई आई के लिए देखिए सबसे पहले तो आप अगर देखेंगे 115A सेक्शन, तो 115A सेक्शन की अगर मैं बात करूँ तो 115A में क्या बोलता है कि अगर इंटरेस्ट पेबल टू एफआईआई और क्यूएफआई को for the investment made in the RDB of Indian company और गवर्नमेंट सिक्योरिटी अप टू 30 जून 2023 और in respect of investment made by the payee in the municipal debt security from 1/4/2020 से लेके 30 जून 2023 तक, उस पर 5% की रेट से बेटा यहाँ पे टैक्स लगेगा। तो एफआईआई को अगर किसी इंडियन कंपनी से रूपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड्स पे आरडीबी का मतलब होता है रुपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड्स पे या गवर्नमेंट सिक्योरिटी पे कोई इंटरेस्ट मिलता है, that is going to be taxable at the rate 5%। और उसके साथ साथ में बेटा यहाँ टीडीएस भी 5% की रेट से आता है अंडर सेक्शन 194 एलडी पे करके, ठीक है। अब एक और चीज़ समझना, यहाँ पे इसके बाद में एक एफआईआई के लिए सेपरेट सेक्शन और होती है, that is the 115 AD। और 115 एडी क्या बोलती है कि अगर कोई भी एफआईआई है, एफआईआई को सिक्योरिटी पे कोई भी कैपिटल गेन होता है, इंटरेस्ट या डिविडेंड मिलता है, तो उस पर कैसे टैक्स लगेगा। तो अपन एफआईआई की बात करेंगे। तो एफआईआई को देखो, अगर कोई भी लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ ना, किसी भी सिक्योरिटी पे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ, उस पर 10% से टैक्स लगाओ। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पे 30% से टैक्स लगाओ, और जो भी इंटरेस्ट होता है उस पर 20% से टैक्स लगाओ, एंड एसटीसीजी 111 वाला है उस पर 15% से टैक्स लगाओ। तो आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं, कैसे पता है, 10%, 20% एंड 30%। आप इसको ऐसे याद रखिए ना, एलटीसीजी हुआ तो 10%, आपको कोई भी इनकम हुई सिक्योरिटी पे तो उस पर आपको 20% करके इनकम हुई तो उस पर आपको 20%, and short term capital gain हुआ तो उस पर आपको 30%। तो ऐसे याद रखो ना, 10%, 20% एंड 30%। और ये तो याद रह ही जाएगा ना, S T C G triple one वाला है तो उस पर 15%। तो अगर कोई एफ आई आई को इंडिया से इनकम मिलती है और वो एफ आई आई को इनकम कैसे मिल रही है, एलटीसीजी हुआ, किसी पे भी एलटीसीजी हुआ सिक्योरिटी पे, ठीक है, तो 10%। लेकिन एक चीज़ समझना, अगर वो L T C G one one two A वाला है तो obviously in excess of 1 lakh है, वो उस पर 10% की रेट से टैक्स लगेगा। तो एलटीसीजी पे 10% इनकम हुआ उस पर 20% and short term capital gain हुआ उस पर 30% की रेट से टैक्स लग जाएगा। अब आप एक चीज़ समझना, ये जो भी स्पेशल रेट्स की सेक्शन है 115A, 115, उसके बाद AC, उसके बाद AD, इन सेक्शन में आप एक चीज़ ध्यान रखना कभी भी, पहली चीज़ तो यह है कि ये सेक्शन में आपको इंडेक्सेशन का बेनिफिट नहीं मिलता, as well as first proviso to section 48, वो आपका सनी वाला है ना, वो बेनिफिट यहाँ पे नहीं मिलता है करके, ठीक है। उसके बाद में ये सेक्शन है, ये मैंडेटरी रहती है, इसके सामने किसी भी खर्चे का डिडक्शन नहीं मिलता। ये 115A से लेके और 115AD तक की सेक्शन है, इसके सामने किसी भी खर्चे का डिडक्शन है वो आपको नहीं मिलता, as well as deduction under chapter 6 से भी नहीं मिलता। एक एक्सेप्ट 80LA का डिडक्शन मिलता है, जो आईएफएससी में लोकेटेड यूनिट होती है उनको 80LA का डिडक्शन मिलता है, उसके अलावा कोई भी डिडक्शन नहीं मिलता। लेकिन रॉयल्टी एफटीएस के सामने आप डिडक्शन ले सकते हैं अंडर सेक्शन, अंडर चैप्टर 6A करके, ठीक है। चलिए अब आप एक काम करिए, अपन एक काम करते हैं कि सीधा उस क्वेश्चन पे चलते हैं जो अपन देख रहे थे। तो इस क्वेश्चन में अगर आप देखते हो यहाँ पे, तो देखिए सबसे पहला यहाँ पे दे रखा है that is the N I N C, a notified foreign institutional investor means F I I है, derive the following income from the financial year 22-23। यहाँ पे दे रखा है interest received on the investment in the rupee denominated bonds of the ABC limited and Indian company, investment was made in the 17-18 of 8,50,000 का इन्वेस्टमेंट किया था। अब एक बात समझना, यहाँ पे सॉरी नॉट 8,50,000 का इन्वेस्टमेंट नहीं किया था, 8,50,000 का इंटरेस्ट रिसीव्ड हुआ है। अब इंटरेस्ट रिसीव्ड हुआ है एफ आई आई को, किस पे? रूपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड्स पे ऑफ द एबीसी लिमिटेड, और इन्वेस्टमेंट है वो 17-18 में किया था। एक बात बताऊं, ये इंटरेस्ट पे टैक्स रेट कौन सी रहेगी? 5% रहेगी। लेकिन है ना, आप मुझे यहाँ पे ऐसा कॉन्ट्राडिक्ट करोगे, आप बोलोगे कि सर 8,50,000 है वो ग्रॉस बेसिस पे टैक्सेबल होगा, आंसर इज यस। अब एक और चीज़ समझना, आप मुझे ये भी तो पूछ सकते हो कि सर 8,50,000 है वो नेट इंटरेस्ट है या ग्रॉस इंटरेस्ट है, क्योंकि आपने थोड़ी देर पहले तो ये बताया था कि अगर यहाँ इंटरेस्ट रिसीव्ड वर्ड दिया है तो ये मानना है ये आफ्टर टीडीएस है। तो क्या हम ऐसा मानेंगे कि दिस 8,50,000 इज फॉर 95% और उसको 100% ऐसा करना पड़ेगा? एक बात बताऊं, जब आईसीएआई ने ये एग्जाम में क्वेश्चन दिया था तो इसको ग्रॉस अप नहीं किया था। आईसीएआई ने बोला कि ये ग्रॉस इंटरेस्ट ही है। अब यार उस टाइम पे जब ये क्वेश्चन आया था, आज से 3-4 साल पहले आया होगा आई थिंक क्वेश्चन, या 2 साल हो गए होंगे मोस्टली। तो जब ये क्वेश्चन आया था तो आईसीएआई ने क्या माना, इसको ग्रॉस माना। लेकिन आजकल आईसीएआई क्या कर रही है, जहाँ जहाँ इंटरेस्ट रिसीव्ड वर्ड देती है वहाँ बोलती है कि नहीं नहीं it is a net of TDS, तो इसको नेट ऑफ टीडीएस मानती है। अब आपको एग्जाम में क्या करना है, देखो एग्जाम में तो अगर आपको इंटरेस्ट रिसीव्ड वर्ड दे दे और ऑब्वियसली इसमें टीडीएस आता है, तो टीडीएस आता है अंडर सेक्शन 194, कौन सी सेक्शन थी, आई थिंक 194, अभी तो अपन ने देखा था कि टीडीएस की जो सेक्शन थी इसमें टीडीएस भी आएगा, और इसमें जो टीडीएस की जो सेक्शन थी दैट सेक्शन इंटरेस्ट में इंटरेस्ट में इंटरेस्ट में जो टीडीएस की सेक्शन है 194 एलडी, तो 194 एलडी में से टीडीएस भी तो 5% की रेट से आएगा, तो क्या हम इसको इसको ग्रॉस अप करना चाहिए, ये नेट इंटरेस्ट मान सकते हैं? आंसर इज यस। आपको आज की डेट में अगर ये क्वेश्चन आता है इसको नेट मानना है। उस टाइम पे इंस्टीट्यूट ने नहीं कंसिडर किया था, बट आजकल ये सजेस्टेड आंसर दे रहे हैं। उसमें क्या कर रहे हैं, जहाँ जहाँ इंटरेस्ट रिसीव वर्ड है ना उसमें बोलते हैं नेट ऑफ टीडीएस है। तो आप क्या करेंगे, 850 divide by 95% multiply by 100, but पहले के सजेस्टेड में उन्होंने 850 को ऐसे ही ग्रॉस इंटरेस्ट माना था। अब एक बात समझना, इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटी, जो इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटी है, कोई दूसरी सिक्योरिटीज रहेगी उस पर उनको इंटरेस्ट मिला 17,32,000 का, उस पर एक्सपेंसेस 26,000 का है, has been incurred to earn such income. अब एक बात समझना, यहाँ पे ये 26,000 का जो इंटरेस्ट है ना ये अलाउ नहीं होगा, क्योंकि ग्रॉस बेसिस पे इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटी टैक्सेबल होगा and it is going to be taxable at the rate 20% under section 115 AD में। क्योंकि मैंने आपको क्या बोला, 10%, 20%, 30%। 10% है वो लॉन्ग टर्म पे लगाइए, 20% इंटरेस्ट डिविडेंड पे लगाइए और 30% है वो शॉर्ट टर्म पे लगाइए। कोई भी सिक्योरिटी हो उसमें आपको 10, 20, 30 है वो आपको चलाना है। आगे दे रखा है income from sale of the security and shares, ये सिक्योरिटी एंड शेयर सेल करने से सबसे पहले उन्होंने बॉन्ड्स बेचे किसी जुपिटर लिमिटेड कंपनी के, जो कि परचेज किए थे फिफ्थ मई 2019 को एंड उसका सेल है 7 मार्च 2023 को। तो पहली चीज़ तो यहाँ पे लॉन्ग टर्म है, तो 47 लाख में से जो भी आपका 32 लाख है वो आप लेस कर दीजिए, तो यहाँ पे आपका बचता है आई थिंक 15 लाख रुपीज़।
तो 15 लाख रुपीस बचेगा। लॉन्ग टर्म पे आपको 10% की रेट से टैक्स लगेगा, तो just taxable at the rate 10%। उसके बाद listed shares of the Earth Limited, Earth Limited के लिस्टेड शेयर है, डेट ऑफ परचेज 2022 में है एंड आपने सेल कर रहे हैं नाइन्थ फेब 2023 को। So this period of holding is you know that not more than 1 year, ये 1 ईयर से भी ज़्यादा नहीं है, तो यहाँ पे शॉर्ट टर्म होगा। एंड बोला है S T T paid both at the time of purchase and at the time of sale, तो यहाँ पे जो भी आपका गेन आएगा that will be taxable at the rate 15% under section triple one A. Triple one A में ये 15% से टैक्सेबल हो जाएगा। एंड बेटा जो अनलिस्टेड इक्विटी शेयर है, मार्स लिमिटेड के अनलिस्टेड इक्विटी शेयर है, 2022 में खरीदा था एंड उसको 2023 में ही आप बेच रहे हैं, इसमें भी आपका पीरियड है वो 2 साल से ज़्यादा नहीं है, तो जो भी कैपिटल गेन आएगा that is going to be taxable at the rate 30%, क्योंकि ये आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आएगा and short term capital gain is going to be taxable at the rate 30%। तो इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं एफ आई आई वाले क्वेश्चन को कि देखो पहली चीज़ है, अगर मान लो उनको रूपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड्स पे अगर इंटरेस्ट मिलता है या गवर्नमेंट सिक्योरिटी पे मिलता है then it is taxable at the rate 5% under section 115A। उसके बाद कोई भी इनकम होती है एफ आई आई को तो वो टैक्सेबल होती है 115, अ, ए डी में, और 115 ए डी क्या बोलती है, 10%, 20% एंड 30%। इसका मतलब ये हुआ कि 10% एल टी सी जी पे लगाइए, कोई भी एल टी सी जी है 10% लगाइए। उसके बाद जो इनकम होती है मीन्स इंटरेस्ट एंड डिविडेंड होता है उस पर 20% लगाइए, और जो भी तुम्हारा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है उस पर आप 30% है वो लगाइए। बट ट्रिपल वन ए वाला है देन आपको 15% की रेट से टैक्स लगाना है। तो आप यहाँ चेक करेंगे आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पे आपकी टोटल इनकम 50,10,000 है। अब ये एफ आई आई है ना, यहाँ पे किसी का डाउट होगा कि क्या इसमें सरचार्ज क्यों नहीं लिया, क्योंकि एक बात बताइए, यहाँ पे ये कंपनी है that is notified foreign I N C. I N C का मतलब होता है इनकॉर्पोरेशन कंपनी, फॉरेन कंपनी है। तो फॉरेन कंपनी के केस में आपका सरचार्ज तभी लगता है जब इनकम है वो आपकी 1 करोड़ से ज़्यादा है। अगर यहाँ 1 करोड़ से ज़्यादा नहीं है तो यहाँ पे आपको सरचार्ज नहीं लगेगा करके, ठीक है। चलिए तो आप इस क्वेश्चन को एक बार देख लीजिए, ओवरव्यू कर लीजिए, और उसके बाद हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 21 पे।
चलिए अब अपन चलते हैं एक और नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन बहुत ही प्यारा है, ट्रांसफर प्राइसिंग का क्वेश्चन है यार, और मस्त वाला क्वेश्चन है, मार्क कर सकते हैं इसको आईएमपी, क्योंकि बहुत सारे कॉन्सेप्ट यहाँ पे कवर होने वाले हैं आपके। यहाँ पे देखिए भाई साहब बहुत सारे क्वेश्चन है वो यहाँ पे कवर करें, एक ही क्वेश्चन में मैंने इतना सारा डाल दिया है ना, आप बोलेंगे सर क्या सर ये एक ही क्वेश्चन था। तो चलिए देखिए क्या लिखा हुआ है। सबसे पहले एक कंपनी है Alpha private limited is engaged in the manufacturing of the garments. तो ये गारमेंट्स बनाती है, कपड़े बनाती है। It sold garments to the Beta INC a California USA which has the 28% voting power in Alpha Private Limited and to other unrelated parties. तो ये अल्फा प्राइवेट लिमिटेड क्या कर दिया है, इसकी एक एसोसिएट एंटरप्राइज है Beta INC in the California USA which has 28% voting power. तो देखिए 26% और मोर का equity share holding voting power हो गया तो दोनों एसोसिएट एंटरप्राइज बन गई। अब एक बात समझना आगे क्या दे रखा है। During the previous year 22-23, Alpha Private Limited sold 2 lakh pieces of the T-shirt at the rate USD 6 per piece to the Beta INC. Means इन्होंने क्या किया पता है कि एक कंपनी जो अल्फा लिमिटेड है, इस अल्फा लिमिटेड ने अपनी एसोसिएट एंटरप्राइज को, मैं इसको ए लिमिटेड बोल दूं, A limited and B limited, ये दोनों एसोसिएट एंटरप्राइज है, और इसने क्या किया, इसको कुछ गुड्स सेल किया है, और बेटा ये दोनों आपस में एसोसिएट एंटरप्राइज है, और इन्होंने जो गुड्स सेल किया है वो कितना गुड्स सेल किया है, 2 लाख पीसेस सेल किया है यूएसडी 6 पे। तो यहाँ पे 2 लाख पीसेस सेल किए हैं एट द रेट यूएसडी 6 है, उससे सेल किए हैं, ठीक है। चलिए आगे क्या दे रखा है, the identical shirts were sold to the other unrelated party at USD 8 per piece. अब एक बात समझना, ये तो एसोसिएट एंटरप्राइज को किया, बट ये आइडेंटिकल शर्ट है ना, ये दूसरों को भी सेल करते हैं, बट दूसरों को कितने में सेल करते हैं, एट डॉलर में, एट डॉलर पर पीस में। यहाँ पे चिटिंग हो रही है, यहाँ पे जो सिक्स डॉलर पर पीस में सेल कर रहे हैं, यहाँ पे कुछ ना कुछ चिटिंग कर रहे हैं। However the terms of the sales to the Beta INC included provision for guarantee by the Beta INC to the Bank of America on the loan of 10 crore availed by the company from the Bank of America. अब एक बात समझना, यहाँ पे क्या हुआ कि इन्होंने बैंक ऑफ अमेरिका से एक लोन लिया है 10 करोड़ का, और वो 10 करोड़ के लोन पे उसकी जो एसोसिएट एंटरप्राइज है ना, उसने गारंटी दी है, और इसकी वजह से हो सकता है उसको कम रेट में सेल कर रहे हैं। And providing the company access to the Beta INC database on the market trend in the Asia Asia. और ये लोग क्या कर रहे हैं कि जो बीटा आईएनसी का डेटाबेस है ना, वो डेटाबेस का हमको एक्सेस भी मिला है, तो वो एक्सेस मिलने की वजह से उसको कम में सेल कर रहे होंगे। The interest paid by Alpha Private Limited on the Bank of America loan for the financial year ended 31st March 2023 amounts to rupees 200 lakh. 200 lakh का जो है वो उन्होंने इस साल में इंटरेस्ट पे किया है।
आगे दे रखा है Alpha Private Limited paid 1% to the Beta INC for providing the guarantee on the loan from Bank of India, Bank of America sorry. तो बैंक ऑफ अमेरिका से जो लोन लिया ना उसके लिए ये अल्फा लिमिटेड ने बीटा लिमिटेड को 1% है वो गारंटी फीस दिया है। कितना दिया है? 1% गारंटी फीस दिया है। लेकिन market rate for availing guarantee for the similar transaction is 2%। Market में अगर यही गारंटी लेने जाते तो 2% लगता। इसका मतलब एक बात बताओ, अपने को यहाँ पे फायदा हो रहा है। फायदा कितने का हो रहा है? तो 10 करोड़ का लोन है। अब आप एक बात बताइए, 10 करोड़ रुपीस का लोन है और उस पर अपने को सिर्फ 1% ही गारंटी जो कमीशन देना पड़ रहा है, बट अगर हम बाहर किसी से यही गारंटी लेते तो 2% देना पड़ता। तो मैं बताऊँ 10 करोड़ पे अगर आप 1% कैलकुलेट करेंगे तो it's comes to the 10 lakh rupees. तो यहाँ पे हमको 10 लाख रुपीस का फायदा हो रहा है। 10 लाख रुपीस का हमको बेनिफिट मिल रहा है। किससे मिल रहा है? अपनी एसोसिएट एंटरप्राइज से मिल रहा है। उसके साथ में आगे क्या हो रहा है? Alpha Private Limited also paid the 7 lakh to Beta INC towards the cost incurred in providing the access of its database. उसका जो डेटाबेस यूज कर रहे हैं उसके लिए उसको हम कितना पे कर रहे हैं? 7 lakh. But if the company had obtained the similar database from the unrelated party, the cost would have been the 12 lakh. हम अगर ये डेटाबेस किसी अनरिलेटेड पार्टी से लेते तो हमको 12 लाख पे करना पड़ता। तो मैं बताऊं यहाँ पे 5 लाख रुपीस का और अपने को नेट बेनिफिट हो रहा है, because we are paying to associate enterprises only 7 lakh, but अगर हम ये बाहर से लेते तो हमको 12 लाख पे करना रहता। तो यहाँ पे 5% का, 5 लाख का आपको और एडिशनल बेनिफिट हो रहा है। आगे क्या दे रखा है? Beta INC markets apparels globally under its brand name. Beta INC है वो ग्लोबली अपने जो अपेरल्स है उसको बेचती है। Its sale in the many country including India through a e-commerce operator at a price which is generally marked up at 50% of its cost of purchase. Means ये इंडिया में भी गुड्स बेचते हैं, पूरे वर्ल्ड में बेचते हैं ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू। एक कोई ई कॉमर्स ऑपरेटर है, ये ई कॉमर्स ऑपरेटर कौन है अभी आप बताएंगे ये आगे। Beta INC market apparels globally under the brand name and it sale many country including India through the e-commerce operator at a price which is generally marked up at 50% of its cost of purchase. During the financial year 22-23, its sales in India was 2.8 crore through the e-commerce operator, that is the Fee E-commerce Limited London, which does not have any permanent establishment in the India. तो इस साल में क्या हुआ बताए कि इनका 2.8 करोड़ का गुड्स है वो इन्होंने एक ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू बेचा जिसका नाम है that is the Fee Ecom Limited, London की कंपनी है और जिसका इंडिया में कोई भी परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट नहीं है। And leveraging their combined knowledge and experience, Alpha Limited and Beta INC provided their know-how on the supply chain of textile industry to the unrelated party, that is DINC USA, a new company manufacturing garment from the recycled plastic. अब क्या हुआ, ये अल्फा और बीटा ने दोनों ने मिलके और मिलके ऐसा जॉइंट वेंचर में इन्होंने एक कंपनी है डेल्टा लिमिटेड, उसको उन्होंने क्या किया पता है, उसको उन्होंने नो how दिया है कि भाई टेक्सटाइल इंडस्ट्री में कैसे ग्रो करे, तो उससे रिलेटेड उसको नो how दिया है। आगे क्या दे रखा है, next point, for the assessment year 2021, the total income of Alpha Private Limited was enhanced by 350 lakh by the assessing officer.
मीन्स असेसिंग ऑफिसर ने यहाँ पे बेटा 2021 का इनकम है वो एनहांस किया 350 लाख, किसका? In conformity with the arm length price determined by the transfer pricing officer. The assessment order is dated on 31st October 2022. The company decided to accept the adjustment made by in the assessment order. अब एक बात समझना, इनका 2021 का कोई इनकम है वो 350 लाख का इनकम एओ ने एनहांस किया है और एओ ने आर्म लेंथ प्राइस निकाली है और आर्म लेंथ प्राइस है वो जो है वो determine by the transfer pricing officer के ऑर्डर की वजह से निकली है और असेसमेंट ऑर्डर पास हुआ 31 अक्टूबर 2022 को और कंपनी ने डिसाइड किया है कि चलो हम ये ऑर्डर को एक्सेप्ट कर देते हैं। अब एक बात बताओ, यहाँ पे अगर मान लो एओ आपकी इनकम बढ़ाता है तो इसका मतलब ये प्राइमरी एडजस्टमेंट हुआ, और प्राइमरी एडजस्टमेंट अगर 1 करोड़ से ज़्यादा है और एओ के ऑर्डर की वजह से तो वहाँ सेकेंडरी एडजस्टमेंट भी करना पड़ेगा। यू नो दैट एक सेक्शन हुआ करती है 92 CE करके, और 92 CE बोलती है कि 5 केसेस में आपको सेकेंडरी एडजस्टमेंट होगा। पहला तो अगर आप suo motu own motion primary adjustment करते हो, या फिर एओ के ऑर्डर की वजह से, या फिर मैप की वजह से, या फिर सेफ हार्बर रूल्स की वजह से, या फिर अप्पा की वजह से, तो उसमें सेकेंडरी एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। और जितना इनकम एनहांस किया जाता है, मीन्स जो भी आपका एक्सेस मनी 350 लाख है, 350 लाख का मतलब 3.5 करोड़, पहली चीज़ तो ये 1 करोड़ से ज़्यादा है, तो यहाँ पे सेकेंडरी एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। ये पैसा आपको इंडिया में रीपेट्रिएट करना पड़ेगा within the 90 days. 90 days कहाँ से काउंट होता है? असेसमेंट ऑर्डर के केस में बेटा ऑर्डर की डेट से 90 डेज काउंट होता है। 90 डेज के अंदर अंदर वो पैसा इंडिया में रीपेट्रिएट करना पड़ेगा। अगर आपने रीपेट्रिएट नहीं किया तो ये माना जाएगा आपने अपनी एसोसिएट एंटरप्राइज को लोन दिया है और फिर उसमें इंटरेस्ट इनकम है वो हर साल आपकी इनकम में जोड़ते जाएंगे। आगे क्या दे रखा है देखिए, Mister Philip was a director of R and D of the Alpha Private Limited up to 31 March 2018. So 31 March 2018 तक मिस्टर फिलिप है वो हमारी कंपनी का एक डायरेक्टर था। On 1/4/2080 he return to his home town in country Y. वो कंट्री वाई चला गया करके, ठीक है, छोड़ छाड़ के चला गया करके, ठीक है। He visit India every year, सिर्फ 55 डेज के लिए इंडिया आता है हर साल। In financial year 22-23 he earn the royalty income of rupees 15 lakh from the ABC Limited and Indian concern under an agreement approved by the central government and incurred expenditure of 2 lakh for earning such income. तो उसने ना इंडिया से रॉयल्टी मिला। पहली चीज़ तो वो बंदा सिर्फ 55 डेज के लिए इंडिया में इस साल आया है, तो यहीं से पता चल रहा है वो नॉन रेजिडेंट है, क्योंकि इंडिया में रहने के लिए कंडीशन, बेसिक कंडीशन तो सेटिस्फाइड करनी पड़ेगी एक आधी, तो यहाँ तो एक भी सेटिस्फाइड नहीं कर रहा है, तो पहली चीज़ तो ये नॉन रेजिडेंट है। अब इस साल में ये नॉन रेजिडेंट है और उसको इंडिया से रॉयल्टी मिल रहा है और रॉयल्टी मिल रहा है और ये अग्रीमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट ने अप्रूव किया है, तो अभी अपन ने पढ़ा था सेक्शन 115A लग जाएगा and this royalty is taxable at the rate 10%, 10% की रेट से वो रॉयल्टी टैक्सेबल हो जाएगी। His interest income On the fixed deposit with the SBI Baroda branch amounts to 4 lakh, उसको एफडी पे इंटरेस्ट भी 4 लाख मिला है। His business income in country Y for the financial year 22-23 in USD 22,172 and interest on saving bank account in country Y for that year is USD 1472. आपसे पूछा है assume the rate of exchange of 1 USD is 80 and 1 year marginal cost of fund lending rate of SBI as on 1/4/2021 वो 10% है and as on 1/4/2022 है वो आपका 10.25% है। अब आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे हुए हैं, वो क्वेश्चन के आंसर आपको करने हैं। सबसे पहला, choose the correct alternative for the following MCQs. पहला, what is the due date by which the Alpha Private Limited must receive the excess money consequent to the arm length price adjustment made in the assessment order for the assessment year 2021? अब एक बात बताओ, इसमें असेसमेंट ऑर्डर का डेट क्या है? तो आप देखेंगे यहाँ असेसमेंट ऑर्डर का डेट है वो 31 अक्टूबर 2022 दे रखा है। तो 31 अक्टूबर 2022 दे रखा है, तो इसके बाद में मैं आपको बताऊं 90 डेज के अंदर अंदर वो पैसा इंडिया में रिपेट्रिएट करना पड़ेगा। तो अगर आप 90 डेज काउंट करेंगे तो आप एक काम करिए, सबसे पहले आपके नवंबर के 30 डेज, नवंबर के 30 डेज, दिसंबर के 31 डेज और आपके जनवरी के कितने आ जाएंगे, 29 डेज आ जाएंगे। तो जनवरी के 29 डेज, इसका मतलब आपको 29 जनवरी 2023 तक वो पैसा इंडिया में रिपेट्रिएट करना पड़ेगा। जो एक्सेस मनी है वो 29 जनवरी 2023 तक इंडिया में रिपेट्रिएट करना पड़ेगा। अगर आपने इस डेट तक रिपेट्रिएट नहीं किया तो ये माना जाएगा आपने अपनी एसोसिएट एंटरप्राइज को लोन दिया है और उसमें फिर इंटरेस्ट इनकम आपकी इनकम में जोड़ देंगे। Next part, What is the amount of interest which would be added to the total income of Alpha Limited for the assessment year 23-24 if the excess money referred in MCQ number 1 is not repatriated till 31st March 2023? तो आपने 31st March 2023 तक अगर वो पैसा repatriate नहीं किया तो क्या होगा बेटा? देखिए, पहली चीज़ तो आपका एक्सेस मनी है कितना, तो एक्सेस मनी वहाँ पे 350 लाख है। तो आप एक काम करिए, सीधा ले लीजिए 350 लाख का मतलब 3 करोड़ एंड 50 लाख रुपीज। अब इस पे आपको कौन सी रेट से इंटरेस्ट लेना है, तो देखिए बेटा यहाँ पे इंटरेस्ट की रेट क्या रहती है। पहली चीज़ आपको ये देखना है कि ट्रांजैक्शन है वो डिनोमिनेटेड इन इंडियन करेंसी है और फॉरेन करेंसी। अगर ये इंडियन करेंसी है तो आप एक काम करिए, जिस प्रीवियस ईयर की इनकम बन रही है उस प्रीवियस ईयर के फर्स्ट अप्रैल का एसबीआई का 1 ईयर का marginal cost of lending rate में 3.25% ऐड कर दीजिए। और अगर ये फॉरेन करेंसी है तो जिस ईयर की ये इनकम बन रही है उस ईयर का थर्टीएथ सितंबर का 6 मंथ का लिबोर लीजिए और उसमें 3% ऐड कर दीजिए। पहली चीज़ तो ये ट्रांजैक्शन आपका इंडियन करेंसी में है, और जब ट्रांजैक्शन आपका इंडियन करेंसी है करेंसी में तो आप एक काम करिए कि जो एसबीआई का 1 ईयर का लेंडिंग रेट है तो एसबीआई का 1/4/2022 का लेंडिंग रेट 10.25% दे रखा है, तो आप एक काम करिए यहाँ पे 10.25 परसेंट प्लस 3.25% कर दीजिए तो आपका 13.5% का आपका रेट हो जाएगा। और मल्टीप्लाई बाय कितने दिन के लिए, तो अगर आप नंबर ऑफ डेज काउंट करेंगे तो आप नवंबर के ले लीजिए 30 डेज, नवंबर 30 डेज, उसके बाद दिसंबर के 31 डेज, जनवरी के 31 डेज, फेब के 28 डेज एंड मार्च के 31 days, it's comes to the 151 days. तो मल्टीप्लाई करिए 151 डेज, डिवाइड करिए 365 डेज से, और आप देखिए यहाँ पे टोटल इंटरेस्ट कितना आ रहा है। तो आप क्या करेंगे, देखिए 3 करोड़ 50 लाख पहले आप ले लीजिए और 3 करोड़ 50 लाख मल्टीप्लाई बाय आप करिए 13.5 परसेंटेज और जो भी आता है डिवाइड करिए 365 और मल्टीप्लाई कर दीजिए 151 से, तो आप देखिए कितना आ रहा है यहाँ पे। आई थिंक यहाँ पे nineteen lakh fifty four thousand and seven twenty six आ रहा है। So D will be the right answer, ये तुम्हारा राइट आंसर होगा nineteen fifty four seven twenty six point आपका समथिंग आ रहा है जीरो टू करके, ठीक है। So this will be your right answer, ये आपका इंटरेस्ट इनकम बनेगा। अब एक और चीज़ समझना, In case of Alpha Private Limited is not able to repatriate the excess money referred in MCQ number 1 from the Beta INC, what is the additional income tax it should pay so that there is a no secondary adjustment? आपको पता है इस सेक्शन में एक अमेंडमेंट हुआ था और वो अमेंडमेंट ये बोलता है कि अगर आप ये पैसा रिपेट्रिएट नहीं कर पाते हैं तो आप एक काम करिए ना, सीधा आप 18% टैक्स पे कर दीजिए गवर्नमेंट को। तो जो भी तुम्हारा एक्सेस मनी है 350 लाख मल्टीप्लाई बाय 18% की रेट से टैक्स लीजिए, उसमें 12% surcharge and 4% health and education cess आप ऐड कर दीजिए, तो कितना अमाउंट आता है उतना आप टैक्स पे कर दीजिए। तो देखिए 3 करोड़ 50 लाख आप लीजिए अपने कैलकुलेटर में और 3 करोड़ 50 लाख लिया, उसमें आप उसका पहले 18% कर दीजिए और 18% करके इसमें 12% आप ऐड कर दीजिए करके, ठीक है, और उसमें फिर आप 4% और ऐड कर दीजिए, तो आई थिंक आता है तुम्हारा 73,38,240 आता है, उतना टैक्स आप पे कर दीजिए। आगे क्या दे रखा है, What would be the most appropriate method for determining arm length price in respect of transaction between Alpha Private Limited and Beta INC who leverage their combined knowledge and provide technical knowledge on the supply chain to the Delta INC? अब एक बात समझना, ये दोनों मिलके क्या कर रहे थे कि जो डेल्टा INC करके जो कंपनी है उसको ये लोग जो है वो नो how दे रहे थे, कंबाइंड नॉलेज दे रहे थे। अब एक बात समझना, इसमें क्या होता है, जब भी आप कोई जॉइंट वेंचर में काम करते हो तो वहां पे कौन सी मेथड से आर्म लेंथ प्राइस निकाली जाती है पता है, that is the profit split method. आपकी प्रॉफिट स्प्लिट मेथड है वो मोस्ट अप्रोप्रिएट मेथड होती है। जब भी आप कोई जॉइंट वेंचर में काम करते हो तो आपको मोस्ट अप्रोप्रिएट मेथड है वो प्रॉफिट स्प्लिट मेथड है, और प्रॉफिट स्प्लिट मेथड से आपको क्या करना पड़ेगा, आर्म लेंथ प्राइस है वो निकालनी पड़ेगी जब आप जॉइंट वेंचर में काम करते हो और वहां पर जो इंटेंजिबल वगैरह ऐसा कुछ है करके, ठीक है, तो उसमें क्या होता है प्रॉफिट स्प्लिट मेथड है उससे आर्म लेंथ प्राइस निकाली जाती है। चलिए उसके बाद में और भी कुछ क्वेश्चन पूछे हुए हैं। क्वेश्चन नंबर डिस्क्रिप्टिव में चलते हैं। पहला question, compute the total income and tax liability of Doctor Philip under the Income Tax Act 1961 on the assumption that there is no DTAA between India and country Y. Determine the amount of tax deducted at source from the royalty and interest paid or payable to Mr. Philip. Is Philip is required to file his income tax return in the India or not? तो पहली चीज तो एक बात बताइए, ये जो बंदा फिलिप है, फिलिप से रिलेटेड इंफॉर्मेशन इस वाले पैराग्राफ में दे रखी थी। ये पैराग्राफ है, इसमें आप देखिए तो फिलिप जो है पहली चीज तो वो नॉन रेजिडेंट है, और नॉन रेजिडेंट है तो उसको जो भी एक तो ये रॉयल्टी मिला है इंडिया से, तो रॉयल्टी का जो इनकम है और गवर्नमेंट ने अग्रीमेंट को अप्रूव किया है, royalty is taxable at the rate ten percent under section one one five A. और जो इसको यहाँ पे इंडिया में एक और बैंक ऑफ बड़ौदा से इंटरेस्ट मिला है that is going to be taxable, क्योंकि नॉन रेजिडेंट के लिए है ना सिर्फ इंडियन इनकम टैक्सेबल होती है। उसकी जो कंट्री वाई की इनकम है ये वाली twenty two thousand one seventy two and fourteen seventy two dollar है, ये इंडिया में टैक्सेबल नहीं होगा क्योंकि नॉन रेजिडेंट के लिए सिर्फ इंडिया की इनकम है वो टैक्सेबल होती है। टैक्सेबल कौन सी रेट से होगी तो मैं बता दूं आपका ये वन वन फाइव ए वाला रॉयल्टी टेन परसेंट से ग्रॉस बेसिस पे टैक्सेबल होगा, उसके सामने ये खर्चा अलाउ नहीं होगा, और चार लाख का जो इंटरेस्ट है वो आपका स्लैब रेट से टैक्सेबल हो जाएगा। क्या उसको रिटर्न फाइल करना पड़ेगा क्या? देखो पहली चीज़ ये है कि दोनों में टीडीएस कटेगा, मीन्स इंटरेस्ट पे भी टीडीएस कटेगा। अब इंटरेस्ट पे यहाँ वन नाइन्टी फोर ए में टीडीएस नहीं कटेगा, क्योंकि वन नाइन्टी फोर ए में तो जब आप रेजिडेंट पर्सन को बैंक इंटरेस्ट देती है तो टीडीएस कटता है, यहाँ तो नॉन रेजिडेंट है तो वन नाइन्टी फोर ए में टीडीएस नहीं कटेगा, वन नाइन्टी फाइव में टीडीएस कटेगा, और तुम्हारा जो इंटरेस्ट है वो वाला उस पर भी टीडीएस कटेगा। अब एक चीज़ समझना, क्या उसको रिटर्न फाइल करना पड़ेगा? यानी आंसर इज यस। अगर उसका सिर्फ रॉयल्टी का इनकम होता ना तो तो रिटर्न फाइल नहीं करना पड़ता, बट यहाँ पे रॉयल्टी के अलावा उसका बैंक एफडी से भी इंटरेस्ट है, और जब बैंक एफडी से इंटरेस्ट है तो उसको अपना रिटर्न फाइल करना पड़ेगा। He has to file the return, उसको अपना रिटर्न फाइल करना पड़ेगा। चलिए आप इसको देख लेंगे, आपको इजीली समझ में आ जाएगा। उसके बाद चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स पे, और देखिए सिक्स क्या दे रखा है। Examine the tax implication on the transaction of sale of goods by Beta INC in India through the Fee E-commerce Limited under the domestic tax law. And what would be your answer if the aggregate transaction with the person in India during the previous year 22-23 is 1.8 crore instead of the 2.8 crore? अब एक बात समझना, यहाँ पे क्या हुआ, बीटा आईएनसी एक फॉरेन का कंपनी है, और वो फॉरेन का कंपनी क्या कर रहा है बताए, एक और फॉरेन का कंपनी है जिसका नाम है Fee e commerce limited, London based company है, उसके पोर्टल के थ्रू ये इंडिया में गुड्स बेच रहे हैं ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू। अब एक बात बताओ, ई कॉमर्स ऑपरेटर है वो तुम्हारा फी ई कॉमर्स लिमिटेड हुआ, वो इंडिया में गुड्स बेच रहा है 2.8 करोड़ का। तो एक बात बताइए, पहली चीज तो अगर आपको याद रहे तो अपने डोमेस्टिक लॉ में एक सेक्शन हुआ करती है 911, that is related to the business connection.
और जो बिजनेस कनेक्शन वाली सेक्शन है मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। एक बात बताइए, बिजनेस कनेक्शन वाली सेक्शन में क्या बोल रहा है, बोला है कि अगर कोई नॉन रेजिडेंट है और वो नॉन रेजिडेंट इंडिया में ये कोई गुड्स वगैरह बेचता है करके, ठीक है, और उसकी पूरे साल की वैल्यू 2 करोड़ से ज़्यादा है तो उसका डीम टू बी इंडिया में बिजनेस कनेक्शन माना जाएगा। वो पता है एसईपी वाला कॉन्सेप्ट है, सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस वाला। और ये सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस है, वो सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस की वजह से ये देखिए ये वाला दे रखा है सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस। यहाँ पे क्या दे रखा है, significant economic presence of a non resident in India shall constitute the business connection in India. कब सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस कब बनेगा? Transaction in respect of any goods या सर्विस और property carried out by non resident with any person in India including the provision of download of data और सॉफ्टवेयर इन इंडिया, और उसकी वैल्यू है वो 2 करोड़ से ज़्यादा है तो सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस बन जाएगा और ये माना जाएगा यहाँ बिजनेस कनेक्शन है और इससे जो भी इनकम होगी वो फी आईएनसी को जो इनकम हो रही है that is going to be taxable. लेकिन एक बात समझना, ये बिजनेस कनेक्शन माना जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगी, लेकिन एक बात बताओ, सेम टाइम यहाँ इक्वलाइजेशन लेवी भी लग जाएगा, क्योंकि इक्वलाइजेशन वाले टॉपिक में आप देखोगे तो वहां पे मैंने आपको ये बताया हुआ है कि अगर कोई ई कॉमर्स ऑपरेटर है और वो कोई भी गुड्स या सर्विसेज सेल कर रहा है और वो इंडिया में जो सेल कर रहा है उसका पहली चीज़ तो उस ई कॉमर्स ऑपरेटर का इंडिया में कोई पीई नहीं है, तो इनका पीई तो है ही नहीं इंडिया में, और ये जो सेल कर रहे हैं वो 2 करोड़ रुपए से ज़्यादा है, तो यहाँ पे बेटा आपको पता है 2% की रेट से इक्वलाइजेशन लेवी आ जाएगा। और 2% की रेट से जब इक्वलाइजेशन लेवी आ जाता है तो आपको पता है एक सेक्शन हुआ करती है 1050, वो ये बोलती है कि अगर इक्वलाइजेशन लेवी आया तो वो इनकम एग्जेम्प्ट हो जाएगी, उस पर फिर इनकम टैक्स नहीं लगेगा। तो यहाँ पे 2% की रेट से अगर इक्वलाइजेशन लेवी आ गया तो फिर यहाँ पे इनकम टैक्स नहीं लगेगा। तो ये आपके लिए पहली बार आप ऐसा क्वेश्चन है वो देख रहे हैं जहाँ पे ये कॉन्सेप्ट आपके लिए यहाँ पे लेके आया हूँ मैं। तो देखिए सबसे पहली चीज़ तो ये कि सेक्शन 911 है वो बिजनेस प्रॉफिट नॉन रेजिडेंट के इंडिया में डीम टू बी अक्रूड और अराइज इन इंडिया माना जाएगा। थ्रू बिजनेस कनेक्शन हुआ तो, और बिजनेस कनेक्शन हुआ तो उस पर इनकम पे नॉन रेजिडेंट के हाथ में टैक्स लग जाएगा। तो यहाँ पे 2.8 करोड़ है तो उस पर्टिकुलर केस में उसका बिजनेस कनेक्शन बन जाएगा, टैक्स लग जाएगा। लेकिन बेटा यहाँ फी ई कॉमर्स है, उस पर ई कॉमर्स ऑपरेटर है तो उस पर इक्वलाइजेशन लेवी 2% की रेट से लगेगा, और 2% की रेट से अगर इक्वलाइजेशन लेवी पे कर दिया तो 1015 ये बोलती है कि यहाँ पे कोई भी इनकम टैक्स नहीं लगेगा। अब एक बात बताओ, यहाँ पे अगर 2.8 करोड़ की जगह वो 1.8 करोड़ होता तो पहली चीज यहाँ बिजनेस कनेक्शन नहीं बनता, एज वेल एज द या इंडिया में टैक्सेबल नहीं होता, फिर इक्वलाइजेशन लेवी भी नहीं लगता, फिर इसके केस में कुछ भी नहीं होता। तो अगर मान लो यहाँ पे 1.8 करोड़ होता तो यहाँ पे बिजनेस कनेक्शन नहीं बनता, मीन सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस नहीं होता, बिजनेस कनेक्शन नहीं बनता, इक्वलाइजेशन लेवी भी नहीं लगता, तो यहाँ पे कुछ भी टैक्सेबल नहीं होता। लास्ट पॉइंट, Compute the arm length price adjustment if any to be made to the transfer price in respect of the government supply, uh, garments supplied by Alpha Limited to the Beta INC for the assessment year 23-24। अब एक बात बताओ, पहली चीज़ यहाँ पे ये बोल रहा है कि क्या यहाँ पे जो अल्फा लिमिटेड ने बीटा लिमिटेड को 2 लाख शर्ट्स बेचे, टी शर्ट बेचे हैं, वो जो बेचे कौन सी रेट से, सिक्स डॉलर से बेचे हैं। और बेटा बाकी को जो बेच रहे हैं वो कितने में बेच रहे हैं, एट डॉलर को बेच रहे हैं, और एक यूएसडी का आपको एटी रुपीज़ रेट लेना है। तो एक बात बताओ, आर्म लेंथ प्राइस आप कौन सा वाला लोगे? अगर मैं यहाँ पे कप मेथड फॉलो करूंगा, क्योंकि कंपेरेबल अनकंट्रोल प्राइस मेथड है, प्राइस है, तो अपन कप मेथड फॉलो करेंगे। तो प्राइस जो अनकंट्रोल्ड ट्रांजेक्शन में लग रहा है वो कितना लगेगा, तो मैं बताऊँ यहाँ पे तो 2 लाख मल्टीप्लाई बाय एट डॉलर होना चाहिए। तो 2 लाख मल्टीप्लाई बाय एट डॉलर मल्टीप्लाई बाय, आप एक काम करिए, यहाँ चाहिए तो आप सीधा यहीं पे मल्टीप्लाई कर दीजिए एटी रुपीज़ से, तो आपको रुपीज़ में ट्रांजेक्शन आ जाएगा। तो आपके 2 लाख टी शर्ट मल्टीप्लाई बाय आपके एट डॉलर और मल्टीप्लाई बाय आप एटी करेंगे तो it's comes to I think कितना होता है रे, तो 12.8 करोड़ आएगा आई थिंक। तो 12.8 करोड़ है, ये आपका आर्म लेंथ प्राइस आना चाहिए। 12.8 करोड़ ही आएगा आर्म लेंथ प्राइस, इतना आना चाहिए। लेकिन एक बात बताओ, 12.8 करोड़ आएगा, लेकिन एक बात बताओ, अपने को फ़ायदा भी तो हुआ है। यहाँ पे अपनी एसोसिएट एंटरप्राइज से अपने को दो फायदे हुए हैं। एक तो एसोसिएट एंटरप्राइज ने अपने को डेटाबेस का एक्सेस दिया है जिसमें 5 लाख रुपीस का फ़ायदा हुआ था, और दूसरा अपनी एसोसिएट एंटरप्राइज ने जो भी अपने को क्या बोलते हैं इसका गारंटी दिया था उसमें 10 लाख का फ़ायदा हुआ था। तो इन सिंपल वर्ड बता दूं, आपको 15 लाख का फ़ायदा हुआ तो 15 लाख आप इसमें से लेस कर दीजिए। तो आप एक काम करिए, 12.8 करोड़ में से आप 15 लाख से पॉइंट फाइव करोड़, वन फाइव करोड़ है वो लेस कर दीजिए। तो इसमें से आप अगर 15 लाख लेस कर देते हैं, 15 लाख लेस करते हैं तो आपके पास में होता है 12.65 करोड़। अब एक बात बताओ, अगर 12.65 करोड़ है उतना आपका आर्म लेंथ प्राइस आया। अब एक बात बताइए, आपने कितने में सेल किया? तो आपने सेल किया है तो 2 लाख मल्टीप्लाई बाय सिक्स डॉलर की रेट से और मल्टीप्लाई बाय एटी की रेट से। तो एक बात बताइए, आपका 2 लाख पीसेस करके, 2 लाख पीसेस पहले लीजिए, तो 2 लाख पीसेस आप लेंगे और यहाँ पे बाबू 2 लाख मल्टीप्लाई बाय सिक्स डॉलर और मल्टीप्लाई बाय एटी की रेट, तो यहाँ पे 9.6 आ जाएगा, तो 9.60 करोड़। तो यहाँ पे आपकी इनकम में कितना जुड़ना चाहिए इस बार? तो मैं बोलूँ यहाँ पे आपका 12.65 माइनस 9.60, तो इट्स कम्स टू द 3.05 है, उतना आपकी इनकम में ऐड होना चाहिए, इतना आपकी इनकम को जोड़ना चाहिए। तो यहाँ पे 3.05 है, इतना आपकी इनकम में जोड़ना चाहिए, 3.05 करोड़ है, उतना आपकी इनकम में जोड़ना चाहिए। चलिए, so this is the completion of your question number 21। इतना छोटा क्वेश्चन नहीं था, बहुत ही बड़ा क्वेश्चन था, बहुत सारे कॉन्सेप्ट यहाँ पे साथ में कवर हुए थे। ट्रांसफर प्राइसिंग टॉपिक के आप देखो कि कितने सारे कॉन्सेप्ट है वो यहाँ पे एक साथ में कवर हुए हैं करके, ठीक है। चलिए गाइस, इसके अगले वाले जो क्वेश्चंस है वो मैं अगले वीडियो में लेता हूँ, और ये वीडियो में मैं, मेरा फोटो नहीं दिख रहा है, मेरी सिर्फ आवाज़ आ रही है।
क्योंकि मैं मतलब हमारा स्टाफ पिकनिक पे गया है और यहाँ पे कैमरा वगैरह कुछ नहीं है, तो मेरे पास आईपैड है और सिर्फ आईपैड को देख के और मैंने यहाँ पे स्क्रीन कैप्चरिंग किया आपके लिए, जिससे कि वॉइस भी रिकॉर्ड हो जाए और साथ साथ में आप लोगों को क्वेश्चन भी हो जाए। आप क्वेश्चन कर रहे हैं तो ऐसे भी आप मेरा चेहरा नहीं भी देखोगे तो आपका काम हो जाएगा। चलिए ठीक है, तो ये हो गया। अब अगले वीडियो में अपन के जो रिमेनिंग क्वेश्चंस बचे हैं वो मैं कराने वाला हूँ। इसमें से रिमेनिंग कौन कौन से बचे हैं, तो ऑब्वियसली एक तो 22 बचा है, उसके बाद में 22 के बाद में 23 मैं ऑलरेडी आपको करा चुका हूँ, 23 करा चुका हूँ, आप उसमें देखेंगे 23 आपको मिल जाएगा। 24 मैं आपको ऑलरेडी करा चुका हूँ, 24 के बाद में आपका 25 मैं ऑलरेडी करा चुका हूँ, तो अभी तक 22 ही बचा है। उसके बाद में उसके बाद में उसके बाद में 26 में करा लूँगा, 27 में करा लूँगा, 28 में करा लूँगा एंड 29 में करा लूँगा, और थर्टी, थर्टी तो वही वाला है जो कॉम्पैक्ट में दे रखा है। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे 4-5 क्वेश्चन और है, मेरे को लगता है एक घंटा और लगेगा, जिसमें हम क्या करेंगे रिमेनिंग क्वेश्चन कर लेंगे, तो आपके टोटल 30 क्वेश्चन है उसका एक्सप्लेनेशन आपको मिल जाएगा। So guys thanks a lot, that's enough for today from my side. और बस मैं यही बोलते रहूँगा, पढ़ते रहिए करके, ठीक है, बिकॉज uh, मतलब क्या होता है ना, लाइक uh, मेरे को ये लगता है कि आप सब इमोशन को छोड़ के you just have to focus to your like preparation. आप जो अभी कर रहे हैं, देखो क्या होता है ना, ना पास्ट के बारे में ज़्यादा सोचो, ना प्रेजेंट के बारे में ज़्यादा सोचो, ना आप फ्यूचर के बारे में ज़्यादा सोचो। आपको जो सोचना है ना वो आपको प्रेजेंट के बारे में सोचना है कि आज आप कर रहे हो वो क्या कर रहे हो, कैसे कर रहे हो, कितना कर पा रहे हो, और अपने आप को थोड़ा पुश करिए। और आपके पास 24 आवर्स है, अगर आप 24 आवर्स में से आप अभी जो पढ़ रहे हैं वो 8-10 घंटे ही पढ़ पा रहे हैं, तो थोड़ा उसको लिमिट्स को थोड़ा बढ़ाइए, क्योंकि अगर आप बाकी सब चीज़ों के लिए 10 घंटे रख लेते हैं, सोना वगैरह सब हो गया, तो एटलीस्ट आपका 14 आवर्स का आउटपुट आना चाहिए। और दूसरी Social Media वगैरह उन चीज़ों को छोड़िए और आप एक बार स्टॉप वॉच लगा लीजिए और स्टॉप वॉच में देखिए प्रोडक्टिवली आप कितना पढ़ रहे हैं। और प्रोडक्टिवली अगर आप पढ़ते हैं ना, 14 आवर्स भी अगर आप ढंग से निकाल लिए, तो मैं बताऊं ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो आपको रोक सकती है इस बार एग्ज़ाम में पास होने से। और मैं बता रहा हूँ वापस, इस बार का रिज़ल्ट अच्छा रहने वाला है, तो आराम से पास हो जाएंगे। आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए और अच्छे से पढ़ाई करिए और अच्छे से एग्ज़ाम दीजिए। बस मैं तो इतना ही बोलना चाहूँगा। So thanks a lot people, that's enough for today from my side.